आप सभी के लिए लेकर आई हूँ पराक्रम 2.0 के अंदर आपके पास जो चैप्टर नंबर 12 है, जैव प्रौद्योगिकी एवं इसके उपयोग का एक वन शॉट वीडियो। आज की क्लास में हम इस चैप्टर को खत्म करने वाले हैं एक ही बारी में। बहुत सारे बच्चों की डिमांड थी कि मैम ये चैप्टर फटाफट से वन शॉट में हमें क्लियर कर लीजिए, क्योंकि यहाँ से भी आपके काफी सारे एग्जाम में क्वेश्चंस बनते हैं। अधिकतर देखा गया है कि यहाँ से आपके एमसीक्यू क्वेश्चन और अति लघु क्वेश्चन काफी ज्यादा बनते हैं। साथ ही साथ लघु उत्तरीय प्रश्न भी अगर हम देखें तो वहां पर आपको देखने के लिए मिलते हैं। तो जितने बच्चे हमारी क्लास में जुड़ गए हैं, आप जल्दी से अपने सभी दोस्तों के साथ लिंक को शेयर कर लीजिए, उन्हें बता दीजिए कि आज की आपकी Biology class 12th start हो गई है, जिसका टाइम है शाम छह बजे। फटाफट से जुड़ जाइए। हमारे साथ जुड़ गए हैं रजनीकांत, देव ठाकुर, दित्या, कनिका, मंथन कुमार, खुशी, तानिया कुमारी, शिवांश, देव ठाकुर, पूजा, खुशी, सभी को good evening, good evening, good evening. फटाफट से आप सभी को अपने सभी दोस्तों के साथ लिंक को शेयर करना है, जुड़ जाना है हमारे साथ आज की क्लास में। जल्दी जल्दी से जुड़ जाइए जरा सबके सब। ठीक है, तो मुझे लगता है कि मोस्टली बच्चे हमारे साथ जुड़ गए हैं। आज सभी आप सभी ने आज की क्लास में इन सारे टॉपिक को कंप्लीट करना है जो कि यहाँ आपके एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, तो ये जो चैप्टर है इसका जो मैं आप सभी को बता दूं कि पराक्रम 2.0 के अंदर आप सभी के लिए हमने हर चैप्टर की वन शॉट वीडियो बनाई है। तो अभी तक जितने भी अन्य बोर्ड के बच्चे हैं हमारे एमपी के, यूपी के, छत्तीसगढ़ के, उत्तराखंड के, तो अभी तक उनके पेपर नहीं हुए हैं और बहुत सारे बच्चे अभी अपनी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं। आपके पास अधिक टाइम दिया गया है तो ये टाइम का यूज करिए और अगर कम समय में अच्छी तैयारी करनी है तो वन शॉट वीडियो जरूर पढ़िए, क्योंकि इससे आपकी बहुत ही कम समय में अच्छी तैयारी हो जाएगी। ठीक है, तो प्लेलिस्ट में जाइए और वहां से आपको वन शॉट वीडियो मिल जाएगी हर चैप्टर के लास्ट में। तो चलो फिर बिना देरी के साथ स्टार्ट करते हैं आज के इस चैप्टर को, जिसमें कि हम जैव प्रौद्योगिकी के उपयोग के बारे में पढ़ने वाले हैं। आखिर जैव प्रौद्योगिकी का उपयोग किन किन क्षेत्रों में हुआ है, तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ने वाले हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको पता है कि इसके पहले चैप्टर आया था आपके पास जैव प्रौद्योगिकी सिद्धांत एवं प्रक्रम का। उसमें हमने देखा था कि हम किस तरीके से किसी भी वांछित जीन को निकाल करके, जो जीन के पास कोई विशेषता है उस जीन को निकाल करके हम क्या कर सकते हैं, उसको किसी परपोषी कोशिका में स्थानांतरित करते हैं, ताकि वो जो परपोषी कोशिका हो वो भी उस जीन के समान गुण प्रदर्शित कर सके। जैव प्रौद्योगिकी में आपने एक बार रिवाइज करा दूं तो ताकि आपको क्लियर हो जाए कि जैव प्रौद्योगिकी में आप क्या कर रहे हो, जीन को स्थानांतरित करते हो। जैव प्रौद्योगिकी में आपने देखा मानव भात एक कोई सेल है, ठीक है, ये कोई कोशिका है, ये कोई ए व्यक्ति है जिसकी कोशिका में यहाँ पर एक ऐसा यहाँ पर जीन उपस्थित है, जैसा कि हम बोल सकते हैं कि मानववाद यहाँ पर कोई अच्छे गुण वाला जीन है। अच्छे गुण से जैसे कि हम इसमें बात करते हैं कि इसके बाद जैसे कि हाँ हम ये कर सकते हैं कि इसकी जो क्या है, रोग प्रतिरोधक क्षमता है, ठीक है, रोग प्रतिरोधक क्षमता जो है वो क्या है, अत्यधिक है। इस पादप की रोग प्रतिरोधक क्षमता है क्योंकि उसके पास ये जो जीन है वो क्या कर रहा है, उस प्रकार के प्रोटीन का निर्माण कर रहा है जिसके कारण व्यक्ति की रोग प्रतिरोधक क्षमता अच्छी है। लेकिन वहीं दूसरा हमारे पास एक कोशिका है, ठीक है, या दूसरा कोई पादप है जिसके डीएनए में ऐसा कोई जीन नहीं है, यानी कि इसकी जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है वो क्या है, बहुत ज्यादा कम है। तो हम चाहते हैं कि हमारे पास ये जो कोशिका हो, ये जो जीव हो, इसके शरीर में भी इसकी तरह ये गुण आ जाए, रोग प्रतिरोधक जो जीन है इसका या रोग प्रतिरोधक क्षमता का, तो हम यहाँ पर किसका यूज करेंगे, हम यहाँ पर जैव प्रौद्योगिकी का यूज करेंगे। हम यहाँ पर जीन के साथ छेड़खानी करेंगे। हम यहाँ पर क्या करेंगे, जैव प्रौद्योगिकी के द्वारा इस जीन को इस शरीर से अलग करके, ठीक है, और हम क्या करते हैं, इसकी पहले हम ई कोलाई में बहुत सारी कॉपीज बनाएंगे और फिर हम इसको क्या कर देते हैं, परपोषी कोशिका में डाल देंगे। उसके पश्चात अब इसके डीएनए के साथ ये जीन जब जुड़ जाएगा तो अब इसकी बॉडी में भी क्या होंगे, उसी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बनाने वाले प्रोटीन का स्राव हो जाता है। तो इससे हमें क्या बेनिफिट हुआ, इससे ये बेनिफिट हुआ कि ये जो हम जीन स्थानांतरण का ये जो कार्य कर रहे हैं, इससे को हमने कई अलग-अलग क्षेत्रों में करके अपने मानव कल्याण के लिए बहुत सारे उत्पादों का निर्माण किया है। तो यही है आपका इस चैप्टर में कि आखिर ये जो आप जीन का स्थानांतरण कर रहे हो, ये जो आप जीन के साथ जैव प्रौद्योगिकी कर रहे हो, इसमें आपने किन-किन क्षेत्रों में लाभ प्राप्त किए हैं, ठीक है। तो अब मैं चैप्टर का ओवरव्यू दिखाऊं तो अगर आपको, तो चैप्टर के ओवरव्यू से आपको क्लियर हो जाएगा कि आपको क्या-क्या यहाँ पर टॉपिक कंप्लीट करने हैं। जब हम इस चैप्टर में ओवरव्यू की बात करते हैं तो इसमें हम देखेंगे कि पहले हम देख रहे हैं चैप्टर का नाम है जैव प्रौद्योगिकी के उपयोग, ठीक है, क्या है, जैव प्रौद्योगिकी एवं इसके उपयोग की बात कर रहे हैं। तो इसका जो आपने उपयोग किया है वो आपने अपने कृषि के क्षेत्र में कर रखा है। कृषि के क्षेत्र में भी आपने क्या करा है, जीन का स्थानांतरण करके बहुत सारी, जैसे कि कीड़क प्रतिरोधी फसलों का निर्माण करा, कीट प्रतिरोधी फसलों का निर्माण करा, है ना, बहुत सारे आपने यहाँ पर फसलों का निर्माण करा है जीन को स्थानांतरित करके। ये होता है कृषि के क्षेत्र में, ठीक। दूसरा आपने यहाँ पर किया है चिकित्सा के क्षेत्र में। आपने चिकित्सा के क्षेत्र में कई सारे यहाँ पर औषधियों को भी बनाया है जीन को स्थानांतरित करके। क्लियर बात है? तो देखेंगे कि कौन-कौन से वो क्षेत्र है जहां पर आपने जीन स्थानांतरण करके चिकित्सा के क्षेत्र में जैव प्रौद्योगिकी को एक चमत्कार साबित करा है।
क्लियर बात है? ठीक है, उसके बाद हम यहाँ पर बात करेंगे, हमने यहाँ पर क्या करा है, कुछ पारजीवी जंतुओं को भी बनाया है, कुछ पारजीवी जंतुओं का भी निर्माण करा है। किसके लिए? अपने लाभ के लिए। जैव प्रौद्योगिकी के द्वारा जीन को स्थानांतरित करके हमने कुछ पारजीवी जंतु भी बनाए हैं अपने लाभ के लिए। तो क्या-क्या बनाए होंगे ये जब हम इस टॉपिक को पढ़ेंगे तब हमें क्लियर हो जाएगा। उसके बाद हमें यहाँ पर लास्ट टॉपिक पढ़ना है कुछ नैतिक मुद्दों के बारे में, जैव प्रौद्योगिकी के बारे में, ठीक है। जैव प्रौद्योगिकी यानी कि नैतिक मुद्दे में आपको एक पढ़ना है जैव पेटेंट के बारे में, ठीक है, जो कि एग्जाम में पूछा जाता है। और ये कि बायोपायरेसी क्या होता है, बायोपायरेसिस क्या होता है, ठीक है, इसके बारे में भी आपको पढ़ना है। बायो ये क्या कहलाता है, ठीक है। तो ये दो टॉपिक आपने लास्ट में पढ़ने हैं। क्या आपको इतनी बात क्लियर हुई? चैप्टर में बस छोटा सा चैप्टर है और क्लियर हो जाएगा। कृषि क्षेत्र में देखो आप क्या क्या करते हो। कृषि क्षेत्र में सबसे पहले आप क्या करोगे, यहाँ पर कुछ ऐसे, जैसे कि आपने कुछ धान का निर्माण करा, और धान भी कैसे, सुनहरे धान का निर्माण करा, सुनहरे धान का निर्माण करा, जिसमें क्या हुई, विटामिन डी की, सॉरी विटामिन ए की प्रचुर मात्रा थी, जो कि व्यक्तियों की आंखों के लिए बहुत ज्यादा उपयोगी था ये सुनहरा धान, है ना। यानी कि जो व्यक्ति में विटामिन ए की कमी है तो कहीं ना कहीं वो आंखों से संबंधित रोग से पीड़ित थे, तो अब उनके लिए क्या बनाया गया, सुनहरे धान बनाए गए, जिसके कारण वो उसका उपभोग करके विटामिन ए की कमी को अपने शरीर से दूर कर सकते हैं। क्लियर बात है। दूसरा, आपने कृषि के क्षेत्र में आप देखोगे, आप यहाँ पर बनाते हो कीट प्रतिरोधी पादपों का उपयोग करते हो, कीट प्रतिरोधी पादप का उपयोग करते हो। यहाँ पर आप क्या करोगे, इन पादपों में जीन को स्थानांतरित करते हो, किसी भी जीवाणु के जीन को आप स्थानांतरित करोगे और फिर क्या करोगे, अपने पादप को कीट प्रतिरोधी बनाओगे, यानी कि कोई भी कीट क्या करेगा, आपकी जो फसल होगी उसको नुकसान नहीं पहुंचा सकता है, अगर उसमें क्या हो जाएगा, जीन का स्थानांतरण हो जाएगा। ठीक है, इतनी बात क्लियर है। ठीक, उसके बाद बात करते हैं किसकी, तीसरा की हम बात करते हैं। तो तीसरा आप बनाओगे क्या, पीड़क प्रतिरोधी बनाओगे, पीड़क प्रतिरोधी बनाओगे, ठीक है, पीड़क प्रतिरोधी पादप का निर्माण करोगे। इसमें आप पढ़ोगे क्या, आरएनए अंतःक्षेपण के बारे में, अंतःक्षेपण के बारे में पढ़ोगे कि किस तरीके से आरएनए अंतःक्षेपण करके पीड़क प्रतिरोधी पादप बनाते हो, यानी कि जो आपकी फसल को नुकसान करने वाले कुछ ऐसे कृमि होंगे उनसे अपनी फसल को कैसे पता बचा सकते हो, इसके बारे में हम बात करेंगे। क्लियर, ये तीन टॉपिक यहाँ हो जाएंगे। चिकित्सा क्षेत्र की जब मैं बात करूंगी, चिकित्सा क्षेत्र में मैं आपको क्या बताऊँगी कि आपने जीन को स्थानांतरित करके मानव इंसुलिन का निर्माण करा है। तो पहला तो हम क्या पढ़ेंगे? मानव इंसुलिन के बारे में ही पढ़ने वाले हैं। चिकित्सा क्षेत्र में मानव इंसुलिन को आपने बनाया है। दूसरा आप इसमें क्या करते हो? जीन चिकित्सा करते हो। किसमें किया गया है? ये क्वेश्चन आपका पूछा जाता है तो ध्यान रखना। जीन चिकित्सा भी आप करते हो। जीन चिकित्सा के अंतर्गत कोई भी जो दोषपूर्ण जीन होता है, उसको आप क्या करोगे? शरीर से हटा करके उसकी जगह एक नए जीन को स्थानांतरित करते हो। और तीसरा आप क्या करते हो? विभिन्न प्रकार के रोग की जाँच के लिए, यानी कि आणविक निदान के लिए, है ना? विभिन्न प्रकार के जो रोग होते हैं, उनकी जाँच के लिए भी आप क्या करोगे? यहाँ पर जैव प्रौद्योगिकी का यूज़ करते हो। ये बात क्लियर? ठीक है? परजीवी जंतुओं में तो आपको मैं बताऊँगी कि किस किस तरीके से आप यूज़ करोगे, ये थ्योटिकल वाला पार्ट हो जाएगा और नैतिक मुद्दे में आपने ये दोनों पढ़ने हैं। अब आपको बताओ क्या आपको चैप्टर का ओवरव्यू क्लियर हो गया? ठीक है, स्पष्ट रूप से पता चल गया कि हमारे अंदर टॉपिक है क्या। बस ये पता चल गया तो आधा चैप्टर तो आपकी मुट्ठी में वैसे ही आ जाता है। कॉन्सेप्ट क्लियर? ठीक है, चलो फिर स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को, जिसमें कि हम स्टार्ट करेंगे जैव प्रौद्योगिकी को। तो सबसे पहले डेफिनेशन ही आती है जैव प्रौद्योगिकी किसे कहते हैं। तो देखिए डेफिनेशन आपको लिखनी है, जैव प्रौद्योगिकी के द्वारा जीन स्थानांतरित करके वांछित लक्षण वाले जीव उत्पन्न किए जाते हैं, जिसका उपयोग कृषि, चिकित्सा, जैविक पदार्थ आदि और मानव कल्याण के लिए किया जाता है। हम यहाँ पर टोटल मिलाकर के जीन को क्या कर रहे हैं, स्थानांतरित कर रहे हैं, जीन के साथ छेड़खानी कर रहे हैं और तब क्या कर रहे हैं, एक नए उत्पाद का निर्माण कर रहे हैं। इसी को हमने क्या कहा, जैव प्रौद्योगिकी कहा। अब इस जैव प्रौद्योगिकी का सबसे बड़ा हम यहाँ पर पहला जो यहाँ पर पहली जो हेडिंग पढ़ने वाले हैं वो कृषि क्षेत्र में पढ़ेंगे कि कृषि क्षेत्र में हमने किस तरीके से इस जीन में स्थानांतरण करके अलग-अलग उत्पादों का निर्माण करा है। ठीक है, बहुत इजी है, क्लियर। मैं आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से थ्योरी भी लेकर के आई हूँ ताकि आप लोग अपना आंसर भी बना सको। तो जैसा कि मैंने कहा, इसमें आपको क्या क्या टॉपिक पढ़ने हैं। सबसे पहला तो मैंने कहा कि हमने इसमें क्या करा है, कृषि क्षेत्र में, कृषि क्षेत्र में क्या उत्पाद का निर्माण किससे, जैव प्रौद्योगिकी से। तो पहला आपको याद रखना है, हमने यहाँ पर क्या बनाए हैं, सुनहरे धान बनाए।
ठीक है, यानी कि गोल्डन राइस बनाया। तो गोल्डन राइस का निर्माण कैसे किया? देखो, आप देखोगे आपके पास नॉर्मली जो चावल होते हैं, धान होते हैं, वो व्हाइट कलर के होते हैं, है ना। बस क्या किया गया, उन जो पहले जो उपस्थित धान थी ना, उसमें हमने केवल क्या करना है, उसमें यहाँ पर बीटा कैरोटीन, ठीक है, बीटा कैरोटीन का आपने क्या करा था, जीन स्थानांतरित करा था, ठीक है, स्थानांतरित किया था। क्लियर बात है। अब जब ये बीटा कैरोटीन था, ये क्या करता था, ये क्या करेगा, यहाँ पर ये जो कलर होता है इसका, ये येलोइश होता है। तो जब आपने क्या करा, एक धान के, एक नॉर्मल धान की फसल पर बीटा कैरोटीन के जीन को स्थानांतरित करा जैव प्रौद्योगिकी के द्वारा, तो आपके वहाँ पर जो वो पादप तैयार हुआ उसके पास गुण तो थे, उसमें क्या थी, विटामिन ए की प्रचुर मात्रा थी, ठीक है, विटामिन ए की क्या थी, प्रचुर मात्रा उपस्थित हो गई, किसमें, गोल्डन राइस में, ठीक है। लेकिन उसके साथ साथ क्योंकि बीटा कैरोटीन येलोइश कलर का था, तो वो पादप जो बना, वो जो फसल बनी धान की, वो कैसी बन गई, आपकी येलोइश बन गई। येलो चावल आपको देखने के लिए मिले, येलो धान, गोल्डन कलर के धान देखने के लिए मिले। तो इसलिए हमने उसका नाम क्या रखा, गोल्डन राइस के नाम से डाल दिया। कॉन्सेप्ट क्लियर? तो पहला तो आपने क्या करा, गोल्डन राइस का निर्माण करा। अब दूसरा आ जाते हैं, कीट प्रतिरोधी पादप को तैयार किया। कीट प्रतिरोधी क्या होता है? कीट प्रतिरोधी का मतलब कि ऐसे पादप का निर्माण करा जो क्या करेगा, जो पादप किसी भी कीट के, कोई भी कीट अगर उसको नुकसान पहुंचाना चाहेगा तो वो पादप में किसी भी प्रकार का नुकसान नहीं पहुँचा सकता। पहले जो पादप था, पहले उसको कोई भी कीट आकर के खा दिया, है ना, तो हमसे बर्दाश्त नहीं होगा। हम यहाँ पर जैव प्रौद्योगिकी का उपयोग करके उस पादप में एक ऐसे जीन को डालेंगे जो कि कीटों के प्रति प्रतिरोधी होगा, यानी कि जैसे वो कीट उस पादप को खाएगा तो वो कीट अपने आप ही मर जाएगा। तो इसके कारण हमारी फसलें क्या रहेंगी, सुरक्षित रहेंगी। क्लियर बात है? तो यहाँ पर हमने कीट प्रतिरोधी पादप का भी निर्माण करा। तो देखिए, पहले तो मैंने आपको बता दिया, लेकिन अगर कृषि के क्षेत्र में आपसे पूछा जाता है तो आपको क्या क्या लिखना है। देखो देखो क्या, हरित क्रांति द्वारा उत्पादन में वृद्धि के पश्चात भी कृषि द्वारा पर्याप्त उत्पादन प्राप्त नहीं हुआ, अतः कृषि उत्पादन को बढ़ाने के लिए उर्वरक कीटनाशक का प्रयोग करा। जैव उर्वरक जैव कीटनाशी का प्रयोग करके कृषि उत्पादन को बढ़ाया गया, किंतु इससे भी पर्याप्त मात्रा में उत्पादन नहीं हुआ। हमने बहुत सारे कृषि क्षेत्र में हमने अलग-अलग तरीके से प्रयोग किए, हरित क्रांति को लेकर आए, उसके बाद हमने कीटनाशकों का प्रयोग करा, जैव उर्वरक का प्रयोग हुआ, लेकिन जिस तरीके से जनसंख्या बढ़ रही थी उस तरीके से हर किसी की खाद्य पूर्ति कर पाना असंभव हो चुका था। तो फिर हमने लास्ट में जैव प्रौद्योगिकी का उपयोग करा, किंतु इससे भी देखो पर्याप्त मात्रा में उत्पादन नहीं हो पाया, इसलिए कृषि क्षेत्र में उत्पादन बढ़ाने के लिए पुनर्योगज डीएनए तकनीकी के द्वारा अनुवांशिक रूपांतरित पादपों को तैयार किया, जो कि कृषि में भिन्न भिन्न क्षेत्रों में उत्पादन को बढ़ा करके सबके खाद्यान्न की क्या कर रहे थे, पूर्ति कर रहे थे। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर अलग अलग यहाँ पर क्या करे, कृषि के क्षेत्र में अपने उत्पादों को तैयार करा। अब आ जाता है पहला, सबसे पहले हमने ये देखा कीट प्रतिरोधी पादप की बात करी। तो जब मैं कीट प्रतिरोधी पादप की बात करूँगी तो इसके लिए यहाँ पर क्या किया गया, माना बात आपके पास यहाँ पर क्या है, आपके पास माना बात सबसे पहले बैगन की बात करते हैं ना, बैगन के ही द्वारा इसको कीट प्रतिरोधी बनाया गया था। ये माना बात आपके पास क्या था, कोई बैगन का पादप था, ठीक है। लो इसमें बैगन भी लगा देते हैं, ये रहा बैगन, है ना, बैगन का भरता, हाँ हाँ हाँ, ठीक है, ये बैगन था। अब देखो हुआ क्या, आपने देखा होगा अक्सर बैग, बैगनों में आप देखते होंगे कीट लग जाते हैं और बैगन को खा जाते हैं, उनको खराब कर लेते हैं बैगन को, है ना। लेकिन यहाँ पर हमने क्या करा, जैव प्रौद्योगिकी के द्वारा, ठीक है, हमने जैव प्रौद्योगिकी के द्वारा एक बीटी बैगन को तैयार करा, ठीक है। अब ये बीटी बैगन क्या है, है ना, ये क्या है, ये होता है आपका कीट प्रतिरोधी पादप, कीट प्रतिरोधी पादप है, ठीक है। इसके अलावा बीटी, बीटी बैगन के अलावा बीटी कपास का आपने उपयोग करा, बीटी ब्रिंजल, है ना, ब्रिंजल तो हो गया, कपास, टमाटर, इन सब का आपने उपयोग करा है, ठीक है। अब पहले ये बने कैसे, इसके बारे में बात करते। इसमें देखो आप क्या करते हो, यहाँ पर आप तो नहीं, लेकिन जैव प्रौद्योगिकी के अंतर्गत यहाँ पर एक जीवाणु का प्रयोग किया गया, ठीक है। एक जीवाणु था जिसका नाम था क्या, बीटी, यानी कि बैसिलस थ्यूरिनजेनेसिस। क्या था, बैसिलस, बैसिलस थ्यूरिनजेनेसिस, थ्यूरिनजेनेसिस, ठीक है, क्लियर। ये क्या था, एक जीवाणु था बैसिलस थ्यूरिनजेनेसिस, क्लियर। ये क्या करता था, इसके पास है एक विशेष प्रकार का जीन जिसे कहते हैं क्राइजीन, ठीक है, ये क्राइजीन होता है। और ये जो क्राइजीन होता है ये एक विशेष प्रकार के प्रोटीन को रिलीज करता है जिसे हमने नाम दिया क्राई प्रोटीन, ठीक है। क्राई प्रोटीन क्या है, वो क्या है, एक विषैला प्रोटीन है, ठीक है, विषैला प्रोटीन है। लेकिन ये जो विषैला प्रोटीन है ये विशेष प्रकार के कीटों के लिए है, ठीक है। किसके लिए होता है, कीटों के लिए। क्या है, ये प्रोटीन बड़ा ही विषैला होता है, हमारे लिए नहीं। ऐसा अगर हमारे लिए होता तो हम भी मर जाएँगे, है ना। तो यहाँ पर कीट जो होंगे, जो भी इस बैगन या किसी भी फसल को नुकसान करने वाले जो कीट होते हैं, उनके लिए ये जो क्राइजीन होगा, जो प्रोटीन को स्रवित करेगा, उनको क्या करेगा, वो वहाँ पर उनका भक्षण करेगा, ठीक है।
अब हमने क्या करा, जैव प्रौद्योगिकी के द्वारा ये जो क्राई जीन था, ठीक है, ये जो क्राई जीन था इसको कहाँ स्थानांतरित कर दिया, अपनी फसलों में स्थानांतरित कर दिया। कैसे? जैव प्रौद्योगिकी का उपयोग करके। कैसे? जैसे कि हमने इस क्राई जीन को इस जीवाणु से अलग करा, ठीक है, पूरा जैव प्रौद्योगिकी का स्टेप निकाल करके और इसको क्या कर दिया, अपनी फसलों में डाल दिया, ठीक है। अब ये जो नॉर्मल बैगन था, जब हमने इसको बेसिलस थ्यूरिनजेनेसिस का जीन दिया, इसीलिए हमने इसका नाम क्या रखा, बीटी। बीटी यानी कि बेसिलस, टी यानी कि थ्यूरिन, है ना, टी इससे आ रखा है, तो ये क्या बन गया आपका, बीटी बैगन बन गया। क्लियर? अब क्या होगा, जब भी कोई कीट, जब भी कोई कीट क्या करेगा, हमारे इस बैगन को खाने के लिए पहुंचेगा, ठीक है, तो यहाँ पर ये कोई कीट था, ठीक है, जो कि क्या करेगा, ये क्या था, कीट था, जो कि क्या करेगा, इस बीटी बैगन को खाने की कोशिश करेगा। तो जैसे ही ये खाएगा तो इसकी गट जो होती है, इस बैगन की जो, जो सॉरी इस कीड़ा, जो ये कीड़ा था, इसकी जो आमाशय होंगी उस पे कैसी कंडीशन होती है, एल्केलाइड कंडीशन होती है, ठीक है। एल्केलाइड कंडीशन में आकर के ये जो जीन होगा ये एक्टिवेट हो जाता है और उसके पश्चात ये क्या करेगा, जीन एक क्राई प्रोटीन को रिलीज करेगा और क्राई प्रोटीन फिर क्या करेगी, इसके शरीर को क्या कर देती है, फाड़ देती है। तो कीट क्या हो जाता है, वहीं पर मर जाता है। तो इस तरीके से क्या हुआ, यहाँ पर आपका एक कीट प्रतिरोधी पादप तैयार हो गया। कीट के प्रतिरोधी वो क्या कर रहा है, लड़ाई लड़ रहा है। तो इसलिए जैव प्रौद्योगिकी के द्वारा हमने ऐसे पादप को तैयार किया। कॉन्सेप्ट क्लियर है, ठीक है। इसके अलावा हमने बीटी ब्रिंजल के अलावा आपका बीटी कपास का निर्माण किया है, ठीक है, बीटी आलू, बीटी टमाटर बनाया है, ठीक है, बीटी आलू बनाया है, ठीक है। तो ये सारे हमने क्या करे हैं, इस बीटी यानी कि बेसिलस थ्यूरिनजेनेसिस के जीन को स्थानांतरित करके ये आपकी कीट प्रतिरोधी पादप को तैयार किया गया है। कॉन्सेप्ट क्लियर है, समझ में आ गया, ठीक है। अब यहाँ पर एक और चीज आ जाती है, चलो अभी बताती हूँ मैं, ठीक है। पहले इसको पढ़ लेते हैं कि अगर क्वेश्चन आए तो कैसे आपको इसे एक्सप्लेन करना है। तो देखो क्या, कीट प्रतिरोधी पादप यानी जैव प्रौद्योगिकी द्वारा कीट प्रतिरोधी पादप तैयार करके कृषि गुणवत्ता को बढ़ाया गया है। जैसे कि बेसिलस थ्यूरिनजेनेसिस जीवाणु मृदा में पाया जाता है, इसमें उपस्थित जीव क्राई प्रोटीन का निर्माण करता है, जीन है ये, ठीक है, जीन, ठीक है, ये जो जीन होता है ये क्राई प्रोटीन का निर्माण करता है, क्लियर। यह प्रोटीन कई प्रकार के कीटों के लिए घातक होता है, इसलिए इसे हम बीटी विष भी कहते हैं। कभी-कभी क्वेश्चन ये पूछा जाता है बीटी विष किसे कहते हैं, तो डरना नहीं है, बीटी विष क्या है, बेसिलस थ्यूरिनजेनेसिस के द्वारा जो स्रवित विषैला प्रोटीन होगा वही क्या कहलाता है, बीटी विष कहलाता है। यह प्रोटीन कीटों की आहार नाल में संक्रमण करके उन्हें क्या कर देगा, मार देगा। इस प्रोटीन के जीन को टीआई प्लाज्मिड, ये भी ध्यान रखना है कि प्रोटीन को कहां से डाला जाता है, टीआई प्लाज्मिड की सहायता से पुनर्योगज डीएनए तकनीकी द्वारा तमाकू के, यानी कि बीटी तमाकू, बीटी टमाटर, बीटी कपास कपास में प्रवेश कराकर कीट प्रतिरोधी पादप, यानी कि तमाकू, टमाटर, कपास में जब आपने प्रवेश कराया तो आपको बीटी कपास, बीटी टमाटर, बीटी तमाकू, बीटी बैंगन के नाम से आपने इसको नाम दे दिया, ठीक है? तो जो क्या थे, कीट प्रतिरोधी पादप थे। इतनी बात क्लियर हो गई है, ठीक है? इसके अलावा एक और चीज, एक और चीज ध्यान रखना है क्या, यहीं पे लिख देती हूँ, ठीक है, एक छोटा सा डब्बा बनाती हूँ। देखो यहाँ पर बीटी के पास अलग-अलग प्रकार के जीन उपस्थित होते हैं, तो आपको ये ध्यान रखना है कि हमने यहाँ पर कपास के लिए दिया गया है, ठीक है, कपास के लिए कौन से जीन का प्रयोग किया जाता है, और मक्का छेदक के कीट के लिए, मक्का छेदक के कीट के लिए आपका कौन सा जीन यूज किया गया। तो कपास का जो कीट था, ठीक है, कपास को नुकसान पहुंचाने वाला जो कीट है उसके लिए हम बैसिलस थ्यूरिनजेनेसिस के क्राई वन एसी का प्रयोग करते हैं, क्राई वन एसी का प्रयोग करते हैं और क्राई टू एबी का, सेकेंड एबी का यूज करते हैं। ये जीन के नाम है। हम क्या करेंगे, कपास के लिए, कपास के कीट के भक्षण के लिए क्राई वन एसी का प्रयोग करेंगे या फिर क्राई टू एबी का प्रयोग करेंगे। और मक्का छेदक यानी कि मक्के में जो छेद उत्पन्न करने वाले कीट होते हैं उसके विरोध में, उसके प्रतिरोधक में हम क्या करते हैं, क्राई वन एबी का प्रयोग करते हैं। तो ये पॉइंट आपने याद रखने हैं। कॉन्सेप्ट क्लियर है? ये क्वेश्चन आपके एमसीक्यू में पूछा जाता है तो ध्यान रखना है। क्लियर? चलो इसके अलावा थोड़ा सा एक और पॉइंट दिया गया है, शाकनाशी पादप पर प्रतिरोधी पादप को कैसे तैयार किया है। तो शाकनाशी यानी कि खेतों में फसलों के साथ अनेक अवांछनीय शाक या खरपतवार भी उत्पन्न होते हैं जो कि फसल के उत्पादन को कम कर देते हैं। तो इन्हें समाप्त करने के लिए हम विभिन्न प्रकार के रसायनों का प्रयोग करेंगे। इन्हें समाप्त करने के लिए विभिन्न रसायनों का प्रयोग, यानी कि ये क्या होंगे, रसायन खरपतवार के साथ फसलों और पर्यावरण को भी नुकसान पहुंचाते हैं। तो हम यहाँ पर जैव प्रौद्योगिकी द्वारा ग्लाइकोसेट नामक शाकनाशी का प्रयोग करते हैं। देखो शाकनाशी प्रतिरोधी यानी कि इसका मतलब आपने देखा कि क्या होते हैं, कभी-कभी आप देखोगे आप जब कोई भी फसल बोते हो तो उसके साथ कुछ खरपतवार भी उनके साथ उग जाते हैं जो कि उनके स्थान घेर देते हैं, है ना। तो यहाँ पर क्या होगा, उन खरपतवारों को मारने के लिए, उन खरपतवारों को हटाने के लिए यहाँ पर एक जैव प्रौद्योगिकी के द्वारा ग्लाइकोसेट नामक शाकनाशी का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। इस रसायन को डाल करके वो खरपतवार उस भूमि में नहीं उगेंगे। तो ये जो खर, ये ग्लाइकोसेट तैयार किया गया, ये किसके लिए तैयार किया गया, खरपतवार के लिए, ठीक है। तो ये बात आपने ध्यान रखना है। कॉन्सेप्ट क्लियर? चलो उसके बाद आ जाता है आपका क्या, उसके बाद हम जब बात करेंगे तो आ जाएगा आपका, अच्छा ये भी देखना है कि ये क्या है, ये क्या होते हैं, रेरोबैक्टर, ठीक है, नामक जीवाणु का प्रतिरोधी जीन होगा।
इस जीन को तंबाकू, टमाटर आदि पौधे में स्थानांतरित करके ग्लाइकोसेट प्रतिरोधी पादप तैयार किए जाएँगे, जिससे कि किसी भी रासायनिक पदार्थ जो कि खरपतवार को नष्ट करने के लिए उपयोग किया जाता है, वो फ़सल को नुकसान नहीं पहुंचाता है। माना बात, हमने कहा कि आपका ये एक प्लॉट है, ठीक है? इस प्लॉट में क्या है आपके विभिन्न प्रकार की फ़सलें हैं। ये आपकी क्या है? अच्छी फ़सलें हैं, जो कि क्या करेंगे आपके लिए? यहाँ पर कोई ना कोई उत्पादन कर रही है, माना बात धान की फ़सलें लेकिन इन्हीं फ़सलों के बीच में कोई क्या है यहाँ पर? कुछ ऐसे खरपतवार भी है जो कि क्या कर रहे हैं, इन फ़सलों का स्थान घेर रहे हैं। क्लियर? ठीक है, अब आप चुप तो बैठोगे नहीं, आप क्या करोगे, ये जो है संरचना, ये क्या है, खरपतवार खरपतवार है। तो इनको समाप्त करने के लिए आप क्या करोगे, किसी ना किसी प्रकार के आप रसायनों को डालोगे, है ना? आप क्या करोगे, किसी ना किसी रसायनों को यहाँ डालोगे। तो अब इस रसायन का इफ़ेक्ट क्या पड़ेगा, इसका इफ़ेक्ट पड़ेगा कि कहीं ना कहीं आपकी ये जो फ़सलें होंगी वो भी कहीं ना कहीं यहाँ पर बर्बाद हो रही होंगी। तो अब इन फ़सलों को इस खरपतवार से बचाने के लिए या उन रसायनों से बचाने के लिए आप क्या करोगे, यहाँ पर यहाँ पर आप करते हो ये ग्लाइकोसेट प्रतिरोधी पादप तैयार, यानी कि आप क्या करोगे, एक रेरोबैक्टर नामक जीवाणु होता है, ठीक है, कौन सा होता है, रेरोबैक्टर नामक जीवाणु होता है, रेरोबैक्टर नामक जीवाणु होगा। आप क्या करोगे, इससे, इसके पास होता है ग्लाइकोसेट, ठीक है, ग्लाइकोसेट का जीन होता है। आप इस ग्लाइकोसेट के जीनों को अपने जो पादप होंगे उनमें स्थानांतरित करोगे। अब जब इनके शरीर पर इन पादपों में ग्लाइकोसेट की संरचना आ गई, इसका जीन आ गया, तो अब जो भी खरपतवार के विरोध में आप रासायनिक पदार्थों का प्रयोग करोगे वो इन फ़सलों को बचा करके रखेगा। उन रसायन का केवल प्रभाव किसमें पड़ता है, आपके खरपतवारों में ही पड़ेगा, फ़सलों को किसी भी प्रकार का कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाता है। कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया है, इतनी बात क्लियर है? ठीक है, देव ठाकुर ने अभी अभी हमारे पास एक सुपर चैट करी है, तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका देव ठाकुर। हम्म ठीक है, चलिए ठीक है, आ जाओ, अगला क्वेश्चन देखते हैं। ठीक है, चलिए। हम्म बिहार बोर्ड दिल खुश खत्म हो चुका है, चलो आएँगे अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन की अगला हम बात करते हैं, अगला जो टॉपिक है वो है कि हम कृषि के क्षेत्र में पीड़क प्रतिरोधी पौधे को तैयार करेंगे। अब पीड़क प्रतिरोधी में क्या आ जाएगा आपका, यहाँ पर ध्यान रखना आपने, क्या पीड़क प्रतिरोधी पादप आपने आरएनए अंतःक्षेपण यहाँ पर पढ़ना है। अगर आपके पास क्वेश्चन आता है तो आरएनए अंतःक्षेपण हम यहाँ पर पढ़ते हैं, ठीक है। या तो हम इसको क्या कहेंगे, पीड़क प्रतिरोधी पादप हम तैयार कर रहे हैं, प्रतिरोधक पादप तैयार कर रहे हैं, या हम इसको क्या कहेंगे? आरएनए अंतःक्षेपण किसे कहते हैं? अंतःक्षेपण, दोनों तरीके से आपको याद रखना है क्वेश्चन, ठीक है? तो देखिए होता क्या है, अब यहाँ पर आप सभी को ध्यान रखना है क्या, हम यहाँ पर क्या करते हैं, देखो आपके पास होता है तंबाकू, ठीक है, तंबाकू एक पादप है, इस तंबाकू की यहाँ पर जड़ें होती है, इस जड़ों को खराब करने के लिए एक यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर जो आपका क्या होता है, कृमि होता है, ठीक है, एक क्या होगा, कृमि होता है, जो कि क्या करेगा, इस ये जो कृमि है जो कि आपके गोल कृमि के अंतर्गत आते हैं, गोल कृमि यानी कि जो एस्केहेल्मिन्थीस संघ का जीव होता है, ठीक है, जिसका नाम होता है मिलाइकोगाइना इनकॉग्नेशिया, ठीक है, ये कृमि का नाम याद रखना है, मिलाइकोगाइना इनकॉग्नेशिया, ठीक है। ये जो आपका कृमि होता है एस्केहेल्मिन्थीस संघ का, ये कृमि क्या करता है, तंबाकू की जड़ को खराब करता है, ठीक है। अब हम क्या चाहेंगे कि हमारी जो तंबाकू की जड़ है इसको हम किस तरीके से जैव प्रौद्योगिकी के द्वारा सही कर सके, सही यानी कि हम क्या कर सके, इसको खराब होने से बचा सके। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, कहीं ना कहीं यहाँ पर जैव प्रौद्योगिकी जीन से संबंधित कोई कार्य को करना पड़ेगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, आरएनए अंतःक्षेपण करेंगे। आरएनए अंतःक्षेपण क्यों करेंगे, देखो ये जो आपका मिलाइकोगाइना ये इनकॉग्नेशिया होता है ना, इसके पास क्या होता है, इसके पास डबल स्टैंडर्ड डीएनए होता है, ठीक है। इसके पास क्या है, डीएनए है। डीएनए कैसा है, डबल स्टैंडर्ड डीएनए है। ये जो डीएनए होता है ये किसका निर्माण करेगा, यहाँ पर ये करता है यहाँ पर सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए का, सॉरी आरएनए का, ठीक है। किसका निर्माण करेगा, सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए का। ये जो आरएनए होता है इसको हम क्या कहते हैं, सेंस आरएनए कहते हैं। कैसा आरएनए है, सेंस आरएनए है। और ये जो आरएनए होता है ये क्या करता है, एक विशेष प्रकार के प्रोटीन का स्त्रवण करता है। और यही वो प्रोटीन होता है जो कि क्या करेगा, आपकी जो तंबाकू की जड़ होती है, तंबाकू की जो जड़ होगी उसको खराब करेगा। तो मैंने आपको बताया कि किस तरीके से तंबाकू की जड़ खराब हो रही है। ये जो इनकॉग्निशिया जो आपका कृमि है इसके पास एक आरएनए है, सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए ही क्या करता है, प्रोटीन का संश्लेषण करेगा। ये ध्यान रखना, जब भी डबल स्टैंडर्ड आरएनए होगा तो वो प्रोटीन का कभी संश्लेषण नहीं कर सकता है, सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए ही प्रोटीन का संश्लेषण करेगा। तो ये सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए क्या कर रहा है, इसमें इस तंबाकू की जड़ को खराब कर रहा है। अब हम यहाँ पर जैव प्रौद्योगिकी के द्वारा क्या कर सकते हैं, हम यहाँ पर इस सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए को डबल स्टैंडर्ड आरएनए बना सकते हैं, बना सकते हैं ना। हम क्या करेंगे, एक दूसरा कृमि लेंगे, ठीक है, एक दूसरा इनकॉग्नेशिया का दूसरा जो आपका कृमि होगा, हम इस दूसरा कृमि को लेंगे। तो इस कृमि के पास इसका डीएनए से क्या बनेगा, इसका भी सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए बनेगा, है ना, इसका भी सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए बनेगा। और इस सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए को हम क्या कर देते हैं, इसके शरीर पर प्रवेश कराएँगे, ताकि क्या हो जाए, ये जो आरएनए हो ये क्या होगा, इसके साथ बंध जाता है। ये जो आरएनए होगा ये एंटीसेंस आरएनए होता है, ये क्या होगा, एंटीसेंस आरएनए होगा, जो कि आपके सेंस आरएनए के साथ बंध जाएगा। और जैसे ये क्या करेगा, आपके इस आरएनए के साथ बन जाएगा, तो यहाँ पर प्रोटीन का संश्लेषण नहीं होगा। इससे भी आपका क्या हो जाएगा, जो तंबाकू की जड़ें होंगी वो सुरक्षित रहेंगी, क्योंकि अब आरएनए डबल स्टैंडर्ड बन गया है, वो अपने कार्य को नहीं कर सकता है। तो इस तरीके से आपका क्या हो गया, एक पीड़क प्रतिरोधी पादप तैयार हो गया। पीड़क क्या है, किसी कृमि से, सॉरी, किसी कृमि से पीड़ित था वो पादप, हमने उसको क्या कर दिया है, उससे स्वतंत्र कर दिया है, उससे उसकी रक्षा कर दी है। तो ये भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। तो देखिए क्या क्या है, देखो विभिन्न सूत्रकृमि मानव सहित जंतुओं के कई किस्मों के पौधे परजीवी होंगे। सूत्रकृमि, ठीक है, गोल कृमि होता है, ठीक है, मिलाइकोगाइना इनकॉग्नेशिया तंबाकू के पौधे की जड़ों को संक्रमित कर उनकी पैदावार में कमी कर देता है। तो इसके संक्रमण को रोकने के लिए हम आरएनए अंतःक्षेपण प्रक्रिया का उपयोग करेंगे। इस विधि में दूत आरएनए पूरक द्विसूत्री आरएनए से वर्धित होने के पश्चात कैसा हो जाएगा, निष्क्रिय हो जाएगा, है ना। एक दूत आरएनए था वो पूर, पूरक द्विसूत्री दो डबल स्टैंडर्ड आरएनए बनने से कैसा हो जाएगा, निष्क्रिय हो जाएगा, जिसके फलस्वरूप दूत आरएनए के स्थानांतरण को रोका जा सकता है और इस द्विसूत्री आरएनए का स्रोत संक्रमण करने वाले विषाणु में पाया जाने वाला पूरक आरएनए के प्रतिकृति के उपरांक बनने वाली मध्यवर्ती आरएनए ही होता है। तो इस तरीके से आपने क्या करा, अपनी यहाँ पर फसल को तैयार कर दिया। क्लियर बात है। तो कृषि क्षेत्र में आपने ये काम कर दिया। एक और क्वेश्चन कभी-कभी हीरोडिन का निर्माण के बारे में पूछा जाता है, ठीक है, आपके उसमें नहीं है लेकिन फिर से भी थोड़ा सा टॉपिक तो आया है तो बता देती हूँ। हीरोडिन का निर्माण देखो क्या होता है, कैसे होता है। हीरोडिन एक विशिष्ट प्रोटीन होगा जो रुधिर का थक्का बनने से रोकता है। इस प्रोटीन को ट्रांसजेनिक पादप तैयार करके औषधि के रूप में प्रयोग किया जाएगा और हीरोडिन प्रोटीन बनाने वाले जीन को ब्रेसिका नेप्स में स्थानांतरित किया जाता है, जिससे कि पौधे के जीन में ये प्रोटीन संश्लेषित होगा, जिससे कि पृथक्करण और शुद्धिकरण के द्वारा औषधि के रूप में ये प्रयोग किया जाता है। ठीक, इसके लिए इतना ही ध्यान रखना है, ठीक, जो है आपके कोर्स में वो बताती हूँ। ये तो हो गया कृषि के क्षेत्र की बात। अब आ जाते हैं हम किसके क्षेत्र की बात में, हम आ जाएँगे यहाँ पर चिकित्सा क्षेत्र में हमने जैव प्रौद्योगिकी का कैसे प्रयोग करा है। अब बताओ जरा, क्लियर बात हो गई आपको? बताओ, हाँ बताओ।
समझ में आ गया? कृषि क्षेत्र में हमने जैव प्रौद्योगिकी का उपयोग किया है, कैसे किया बताओ? क्लियर बात है? बच्चों की संख्या नहीं दिख रही मुझे, देखते हैं जरा कितने बच्चे हमारे साथ बैठे हैं, है ना। आज यहाँ से कुछ नहीं दिख रहा है मुझे, आपका सिर्फ कमेंट दिख रहा है। हाँ चलिए बताइए। हम्म चलिए बैठे हैं हमारे पास डेढ़ सौ से ज्यादा बच्चे हैं ना, ठीक है चलो। तो इतनी बात आप सभी को क्लियर हुई। इलेवन की Biology अब आपकी कल होगी, कल, हाँ कल, ठीक है, आ जाओ। अब आ जाते हैं चिकित्सा के क्षेत्र में हमने जैव प्रौद्योगिकी का किस तरीके से उपयोग करा। तो जब भी हम चिकित्सा के क्षेत्र में, मैंने आपको बता दिया तीन क्षेत्र आपको याद रखने, ठीक है। सबसे पहले हमने कहा किसमें, अनुवांशिक निर्मित इंसुलिन में। तो कभी अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा तो पहले परिचय भी तो लिखोगे, ठीक है। तो परिचय में क्या है, पुनर्योगज डीएनए प्रौद्योगिकी विधि का स्वास्थ्य सुरक्षा क्षेत्र में अत्यधिक प्रभाव डाला है, क्योंकि इसके द्वारा उत्पन्न सुरक्षित और अत्यधिक प्रभावी चिकित्सा औषधि का हमने उत्पादन अधिक मात्रा में संभव हुआ है। हमने क्या बनाया है, जैव प्रौद्योगिकी द्वारा यहाँ पर औषधियों का निर्माण करा है। वर्तमान में लगभग आपकी जो पुनर्योगज डीएनए के द्वारा बनी औषधि है वो विश्व भर में संख्या कितनी है उनकी, तीस है, ठीक है, पूरे विश्व में तीस है। लेकिन अगर हम मनुष्य की बात करते हैं, ठीक है, लेकिन जैसे हम मनुष्य की, सॉरी मनुष्य नहीं, जैसे हम किसकी बात करेंगे, भारत की बात करेंगे, तो तीस में से बारह तो क्या बनी हुई आपके भारत में उपस्थित है। तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ये बारह जो औषधि है वो भारत में अभी भी वितरित हो रही है, जो कि जैव प्रौद्योगिकी से बनी है। तो ये तो थोड़ा सा परिचय हो गया। अब आ जाते हैं कि अनुवांशिक निर्मित इंसुलिन का निर्माण हमने कैसे करा। तो पहला हम इंसुलिन बनाएंगे। हमने कृषि क्षेत्र में, सॉरी चिकित्सा के क्षेत्र में इंसुलिन, मानव निर्मित इंसुलिन जिसे हम ह्यूमुलिन कहते हैं, उसका निर्माण करा है। पहले टाइम पर जब जैव प्रौद्योगिकी का आविष्कार नहीं हुआ था, इसके बारे में कोई नहीं जानता था, तो आप सभी को पता है कि मधुमेह के पेशेंट तो तभी भी रहते थे, है ना, डायबिटीज के पेशेंट तब भी रहते थे। तो वहां पर उस समय, उस समय कैसे उन्हें इंसुलिन दिया जाता था, उस समय जो जीव जंतु थे, जैसे गाय रहती थी, सुअर रहते थे, उनके शरीर से इंसुलिन की मात्रा, उनको पहले मारा जाता था, उसके बाद उनके शरीर की इंसुलिन की मात्रा निकाली जाती थी और फिर क्या दिया जाता था, व्यक्ति को दिया जाता था जो मनुष्य डायबिटीज का पेशेंट था। तो ऐसे तो बहुत सारी संख्या में डायबिटीज के पेशेंट बढ़ गए, तो बार-बार हमें क्या करना पड़ेगा, ऐसे जीवों की हत्या करती रहने पड़ेगी, है ना। तो इसके लिए जैव प्रौद्योगिकी के द्वारा हमने यहाँ पर क्या किया, हमने मनुष्य के इंसुलिन से ही बहुत सारी कॉपीज बना दी और उन कॉपीज को क्या करा हमने, हर एक जो मधुमेह के प्राणी होंगे, उन प्राणी यानी कि मनुष्य होंगे, उनको दे दिया, ठीक है। तो ये बेनिफिट हो गया कि किसका, हमारा जैव प्रौद्योगिकी का। तो देखिए कैसे हमने यहाँ पर इंसुलिन का निर्माण करा। अब इंसुलिन आपको ऐसे डब्बे में दिखाई देगी और इंसुलिन के फिर इंजेक्शन आपको पता ही है लगते रहते हैं। क्लियर बात है? अब यहाँ पर देखिए होता क्या है, ठीक है? हमने कहा कि हमने क्या किया है यहाँ पर सबसे पहले मानव निर्मित इंसुलिन का प्रयोग करा। निर्मित इंसुलिन का क्या करा? हमने इंसुलिन को बनाया। क्लियर बात है? मानव निर्मित इंसुलिन के लिए आप सभी को पता होना चाहिए, हमने मनुष्य के ही, मनुष्य के ही इंसुलिन से इंसुलिन की मात्रा को बनाया, इंसुलिन के जीन से हमने क्या करी, बहुत सारे इंसुलिन बनाए और मधुमेह पेशेंट को दे दिया, ठीक है? अब देखो कैसे हुआ। मनुष्य में, ठीक है, अगर हम मानव इंसुलिन जीन की बात करते हैं, इंसुलिन जीन की बात करते हैं तो उसकी जो संरचना है वो कुछ इस तरीके से है, ठीक है? ये संरचना में कुछ इस तरीके से है, इनमें क्या होता है यहाँ पर, ठीक है, शरीर के अंदर तो ये क्या होगा, यहाँ पर इस तरीके से होता है कि माना बात हमने इस वाले को ए नाम दे दिया, बीच का जो एरिया होता है उसको सी नाम दे दिया, सी जीन हो गया, ठीक है, बीच वाला जो होगा वो सी जीन हो गया, उसके बाद जो लास्ट जीन होता है वो आपका क्या था, बी था, ठीक है। अब शरीर के अंदर जब हम बात करेंगे तो ऑटोमेटिकली यहाँ पर मानव का इंसुलिन किसके संयोजन से बनेगा, ए और बी जीन के संयोजन से मानव की ये जो इंसुलिन होगा ये यहाँ पर ए और बी के जीन से क्या बनेगा, यहाँ पर इस इंसुलिन का सिक्रेशन होगा, ठीक है, इंसुलिन का सिक्रेशन होगा। लेकिन ये जब शरीर के अंदर होगा तो ऑटोमेटिकली ये ए और बी जीन आपस में मिल जाएँगे और फिर क्या करेंगे, ये इंसुलिन का सिक्रेशन करेंगे। लेकिन जब हम जैव प्रौद्योगिकी के लिए यूज करें तो जैव प्रौद्योगिकी में हम क्या करते हैं, हम पहले तो पूरे डीएनए को निकालते हैं ना, ठीक है, उस डीएनए को निकालेंगे, फिर डीएनए को कट करेंगे, उसके पश्चात फिर जोड़ेंगे, तब जाकर के हम क्या करेंगे, यहाँ पर इंसुलिन की मात्रा को बनाएँगे या इंसुलिन के बहुत सारी कॉपीज बनाएँगे पीएसआर, पीसीआर के द्वारा, ठीक है। तो जैव प्रौद्योगिकी के द्वारा यही किया गया कि ये जीन को निकाल करके उसके पश्चात इसमें कट लगा करके, अब कट लगा करके आपके पास ए पेप्टाइड बॉन्ड आ गया, ए प्रेजेंट हो गया, बी जीन प्रेजेंट हो गया, सी जीन प्रेजेंट हो गया। इनसे क्या बना, इनसे आपकी पेप्टाइड बनी, यानी कि ए पेप्टाइड बनी, ठीक है, आपकी बी पेप्टाइड बनी और आपकी क्या बनी, सी पेप्टाइड बनी, ठीक है। और इन पेप्टाइड में सी का कोई काम नहीं होता इंसुलिन के केस में, ठीक है। तो आपने क्या करा, इन दोनों पेप्टाइड को डाइसल्फाइड, ठीक है, डाइसल्फाइड बॉन्ड के द्वारा जोड़ा और फिर यहाँ पर आपके पास जो जीन तैयार हुआ वो ए बी जीन हुआ और फिर ये क्या कर रहा था, इंसुलिन को प्रोड्यूस कर रहा था। अब चाहो तो आप क्या करो, ई कोलाई में डाल करके, ठीक है, ई कोलाई में डाल करके आप क्या करोगे, इसकी बहुत सारी कॉपीज बनाओगे। क्लियर बात है, इसकी क्या करोगे? इस जीन की बहुत सारी कॉपीज बना सकते हो, किससे डाल के? ई कोलाई में डाल करके, ठीक है। इसमें क्या करा, ई कोलाई में डाला और ई कोलाई से इसकी क्या बनाई, कॉपीज बनाई, और इसको हम क्या करते हैं, फिर इससे हम औषधियों का निर्माण कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपने क्या करा था, मानव निर्मित इंसुलिन का निर्माण करा। और मानव निर्मित इंसुलिन को क्या कहते हैं, ह्यूमुलिन कहते हैं, ह्यूमुलिन कहते हैं। ये भी ध्यान रखना है आपने, ठीक है। चलो तो कैसे कैसे ये बात कर लेते हैं, देखेंगे। वयस्क में होने वाले मधुमेह नियंत्रण निश्चित समय अंतराल पर इंसुलिन लेने से ही संभव होगा। यदि कोई जीवाणु मानव इंसुलिन बना सकता तो निश्चित ही पूरी प्रक्रिया सरल होती। अगर जीवाणु बनाता तो अच्छी बात थी कि हम जीवाणु से इंसुलिन निकाल सकते थे, लेकिन जीवाणु नहीं बनाते तो तुम हम आसानी से ऐसे जीवाणु अत्यधिक मात्रा में विकसित भी कर सकते जिसे हम अपनी आवश्यकता अनुसार इंसुलिन बना सकते। ठीक है, मधुमेह रोगियों द्वारा उपयोग में लाए जाने वाले इंसुलिन जानवर और सुअरों को मार करके उनके अग्नाशय से निकाला जाता था। क्लियर? अब क्या किया गया देखो, जानवरों द्वारा प्राप्त इंसुलिन से कुछ रोगियों में प्रत्युर्जा यानी कि एलर्जी और बाह्य प्रोटीन के प्रति उनकी जो प्रतिरक्षी कोशिकाएं होंगी वो उनको क्या करेगी, कुछ एलर्जिक रिएक्शन करेगी, उनको मार देगी। तो इसलिए ये जो जानवर की जो इंसुलिन थी ये कहीं ना कहीं हमारे शरीर के लिए हानिकारक थी, जो कि हर किसी को सूट भी नहीं होती थी, ठीक है, क्योंकि वो दूसरे शरीर की प्रतिरक्षी कोशिकाएं हैं। क्लियर? उसके अलावा जब इंसुलिन में दो छोटी पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला का बना होता है, दो छोटी पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला कौन थी, ए और बी का बना होता है इसका जी, ठीक है। मानव सहित स्तनधारी में इंसुलिन जो हार्मोन्स या एंजाइम्स की तरह कार्य कर रहा है वो क्या होगा, संश्लेषित होता है, जिसमें कि एक अतिरिक्त फैलाव होगा जिसे हम पेप्टाइड सी भी कहते हैं। ए और बी के साथ सी भी होता है, इस सी का कोई काम नहीं होगा। ये सी जो होगा वो पेप्टाइड परिपक्व इंसुलिन में नहीं होता है, जो कि परिपक्वता के दौरान इंसुलिन से बॉडी के अंदर अलग हो जाएगा। लेकिन जब जैव प्रौद्योगिकी हम करेंगे तो हमें खुद अलग करना पड़ेगा। तो डीएनए तकनीकी का प्रयोग करते हुए इंसुलिन के उत्पादन में मुख्य चुनौती ये थी कि इंसुलिन को एकत्रित कर परिपक्व रूप में हमें तैयार करना है। तो फिर 1983 में एली लिली नामक एक अमेरिका कंपनी थी, उन्होंने क्या करा था, दो डीएनए अनुक्रमों को तैयार किया जो मानव इंसुलिन की श्रृंखला ए और बी के अनुरूप होती है, जिसे कि ई कोलाई के प्लाज्मिड में प्रवेश कराकर इन इंसुलिन श्रृंखलाओं का उत्पादन किया। इन अलग-अलग निर्मित श्रृंखला ए और बी को निकाल करके डाइसल्फाइड बंध से बांध करके आपस में संयोजित करके मानव इंसुलिन का निर्माण किया गया। और ये कैसे निर्माण हुआ आपका, जैव प्रौद्योगिकी के द्वारा। बस आपने यही ध्यान रखना है, ठीक है। सी को अलग कर दिया, ए और बी की इन्होंने क्या करी, ये जो अमेरिकन कंपनी थी इन्होंने ए और बी जीन को मिला करके इनसे इंसुलिन प्रोड्यूस कराया, ठीक है। अब ये जो इंसुलिन बना इसको चेक करा और उसके पश्चात क्या करा, जो भी इसकी बहुत सारी कॉपीज बना करके औषधि के रूप में इसको डब्बों में पैक करके फिर मार्केट में बेचने लग गए। क्लियर बात हो गई, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर क्या हुआ, आपका एक यहाँ पर चिकित्सा क्षेत्र में इंसुलिन का निर्माण हुआ। अब दूसरा यहाँ पर आ जाता है क्या, दूसरा आ जाता है जीन चिकित्सा के क्षेत्र में। तो जीन चिकित्सा के क्षेत्र में मैं आपको बता देती हूँ, यहाँ पर देखो क्या याद रखना है। यहाँ जीन चिकित्सा के क्षेत्र में हमने जो क्या था, दोषपूर्ण जीन था, ठीक है। यहाँ पर क्या होता है, जो दोषपूर्ण जीन होता है उसका क्या किया, स्थानांतरण करा, ठीक है। दोषपूर्ण जीन को हटा करके उसकी जगह क्या करा, अच्छे जीन को प्रवेश कराया। एक चार वर्षीय लड़की थी जिसके पास क्या थी, एक जो एडीए जीन है, ठीक है, जो उसके शरीर में, ठीक है, ये रही एक चार वर्षीय लड़की, चार वर्षीय एक लड़की थी, लड़की थी जिसके पास क्या था, एडीए। एडीए कौन था, यानी कि एडिनोसिन डाई एनिमेज, ठीक है, एडिनोसिन डी एनिमेज, डी एनिमेज, ठीक है। ये क्या था, ये जो जीन था ये इसकी बॉडी में कैसा था, दोषपूर्ण, या हम कह सकते हैं इसकी बॉडी में नहीं बन रहा था, ठीक है। इतनी बात क्लियर है। अब यहाँ पर अगर किसी व्यक्ति के बॉडी में ये एडीए जीन नहीं होगा तो इसका मतलब ये क्या है, ये जो जीन जिम्मेदार है ये किसके लिए जिम्मेदार है, ये व्यक्ति को प्रतिरोधक क्षमता प्रदान करता है, प्रतिरोधक क्षमता के लिए ये जीन जिम्मेदार है। तो इसका मतलब अगर इस चार वर्षीय बच्ची में ये एडिनोसिन डी एनिमेज का जीन नहीं है तो इसका मतलब क्या हुआ, या खराब है तो इसका मतलब क्या हुआ कि उसकी बॉडी में जो उसकी रोग प्रतिरोधक क्षमता है वो बहुत ज्यादा कम है या फिर नहीं है। तो ऐसे जो बच्चे होते हैं जिनमें एडीए का जीन खराब होता है तो उसमें क्या देखने के लिए मिलेगा, वो अगर थोड़ा सा भी माता जैसे जन्म हुआ उसके पश्चात अगर वो बाह्य वातावरण की स्थिति में आते हैं तो तुरंत से वो क्या हो जाएंगे आसानी से, क्योंकि उनकी प्रतिरोधक क्षमता बहुत कम रहती है, वो आसानी से ही रोग से ग्रसित हो जाते हैं। तो इसलिए उनको देखो ये एक बैग लाइक स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है ना, इसके अंदर ऐसे पैक किया जाता है ताकि क्या ना हो, ये बीमारियों से ग्रसित ना हो, क्योंकि इनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बहुत कम होती है इस एडीए जीन के खराब होने के कारण। तो अब ये जो लड़की थी, हमने इसको क्या करा होगा, हमने इसके उस दोषपूर्ण जीन को हटाया होगा। ये जीन था उसकी किसमें, डब्ल्यूबीसी में। तो हमने यहाँ पर क्या किया, इसको एक एडीए का जीन दिया ताकि इसकी बॉडी में भी क्या हो सके, यहाँ पर क्या होंगे, एडिनोसिन डीएनिमेज बन सके और इस बच्चे को रोग प्रतिरोधक क्षमता प्राप्त हो सके। तब क्या किया गया, यही जो कहलाता है इसी को हम जीन चिकित्सा कहलाती है। जीन चिकित्सा में हमने दोषपूर्ण जीन को हटा करके अच्छे जीन को प्रवेश कराया, यही क्या है, जीन चिकित्सा है। कॉन्सेप्ट क्लियर, ये बात आपने ध्यान रखनी है, ठीक है ना, ये चीजें आपको ध्यान रखनी है। अब कैसे कैसे आपको लिखना है तो मैं आपको बता देती हूँ। देखो क्या है, जीन चिकित्सा एक ऐसा प्रयास है, जीन चिकित्सा में उन विधियों का सहयोग लेते हैं जिनके द्वारा किसी बच्चे या भ्रूण में चिन्हित किए गए जीन दोषों में सुधार किया जा सकता है। जीन दोषों में हमने क्या किया है? सुधार किया है। उनमें रोग के उपचार हेतु जीनों को व्यक्ति की कोशिका या ऊतकों में प्रवेश कराया जाता है, यानी कि अनुवांशिक दोष वाली कोशिकाओं के उपचार हेतु सामान्य जीन को व्यक्ति या भ्रूण में स्थानांतरित करते हैं, जो निष्क्रिय जीन की क्षतिपूर्ति कर उनके कार्यों को संपन्न करते हैं। तो हमने इस बच्चे को अच्छे जीन में दे दिया, इसको अच्छे जीन दे दिए, ये बात आपने ध्यान रखनी है, ठीक है। यही जीन चिकित्सा कहलाता है। दोषपूर्ण जीन को हटा करके अच्छे जीन को देना क्या कहलाएगा? जीन चिकित्सा कहलाता है। क्लियर? तो यहाँ पर इस तरीके से अब ये जीन चिकित्सा में हमने रेट्रोवायरस का उपयोग करा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो इस तरीके से ये एक वायरस का उपयोग करा, ठीक है। ये वायरस को क्या करा, इस वायरस के द्वारा हमने क्या करा, इसके शरीर में यहाँ पर प्रवेश कराया। क्लियर? ये तो इतना आएगा नहीं। तो देखिए क्या क्या है। जीन चिकित्सा का पहला जो प्रयोग हुआ था वो 1990 में एक चार वर्षीय लड़की में एडिनोसिन डी एनिमेज की कमी को दूर करने के लिए किया गया था। ये एंजाइम्स प्रतिरक्षा तंत्र के कार्य के लिए अति महत्वपूर्ण होता है। उपरोक्त समस्या जो एंजाइम्स एडिनोसिन डी एनिमेज के लिए जिम्मेदार है वो क्या था, लुप्त होने के कारण क्या हुआ, उस बच्चे की जो रोग प्रतिरोधक क्षमता थी वो कम थी। तो कुछ बच्चों में क्या होगा, एडिनो जो एडीए होता है उसकी कमी उपचार अस्थि मज्जा के प्रत्यारोपण से होता है। क्या करा, अस्थिरोपण का प्रतिरोपण भी करते हैं तब भी क्या हो सकता है, इसका उपचार किया जा सकता है और जैव प्रौद्योगिकी के द्वारा भी किया जा सकता है। और दूसरे में हम क्या करेंगे, एंजाइम्स प्रतिस्थापन चिकित्सा द्वारा उपचार करेंगे, जिससे कि सुइयों द्वारा रोगियों को सक्रिय एडीए दिया जाता है। और उपरोक्त दोनों विधियों में यह कमी है कि ये पूर्णतः रोगनाशक नहीं है। ये जो क्रिया दोहराई जाती है ना, ये बार बार दोहराई जाती है। एडीए क्या है, मैंने अभी बताया ना, एडीए एंजाइम्स है, एडिनोसिन डी एनिमेज एंजाइम्स, जो कि व्यक्ति के शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता को बनाता है, ठीक है, जिससे कि व्यक्ति की रोग प्रतिरोधक क्षमता बनी रहेगी तो उसको रोग आसानी से ग्रसित नहीं कर पाएंगे। तो ये जो लड़की थी इसमें एडीए के जीन, एडीए को देखो कोई एंजाइम्स को बनाने के लिए कोई तो जीन होगा जिम्मेदार, तो इस व्यक्ति में जो लड़की थी इसमें जीन नहीं था, या हम कह सकते हैं इसका जीन खराब था, जिसके कारण इसकी बॉडी में वो एडीए का एंजाइम्स नहीं बन पा रहा था, जिसके कारण बच्ची क्या रही, ये जो बच्ची थी, ये बच्ची इसकी जो रोग प्रतिरोधक क्षमता थी वो बहुत कम थी, उसके कारण आसानी से वो रोगों से ग्रसित होती थी। तो इसलिए हमने क्या करा, उसको एडीए का जीन दिया ताकि उसके शरीर पर क्या हो सके, एडीए का संश्लेषण हो सके और वो रोग प्रतिरोधक क्षमता से उसके शरीर पर विकसित हो सके। क्लियर बात है? ये होता है आपका कॉन्सेप्ट क्लियर, ये जीन चिकित्सा कहलाती है, ठीक है।
चलो, जीन चिकित्सा में सर्वप्रथम रोगी के रक्त से लसिका अणु को निकाल करके शरीर से बाहर संवर्धन किया जाएगा। पहले उस बच्चे के लसिका अणु को निकाला, बाहर पोषण माध्यम में संवर्धित किया गया और फिर क्या किया गया, सक्रिय एडीए यानी कि आपका सीडीएनए पश्च विषाणु संवाहक का प्रयोग करा और उसके लसिका अणु में उस जीन को प्रवेश कराकर फिर उसको रोगी के शरीर में उसके जो लसिका अणु है उसको वापस डाल दिया। ये कोशिकाएं क्या होंगी, प्राय मृत प्राय होती है। वो जो बाहर निकाली कोशिका थी वो लगा, वो मरती भी है, एक समय आने पर मरेगी भी वो, तो इसलिए ये जो क्रिया होती है ये बार बार दोहराई जाती है, ठीक है। इसलिए अनुवांशिक निर्मित लसिका अणु का समय समय पर रोगी के शरीर में अलग करने की आवश्यकता होती है। यदि मज्जा कोशिकाओं में विलगित अच्छे जीनों का प्रारंभिक भ्रूणी अवस्था की कोशिकाओं में उत्पादित एडीए में प्रवेश कराकर किया जाए तो ये स्थायी उपचार होगा। अगर इसका पता, ठीक है, कि हाँ किसी व्यक्ति में एडीए जीन की खराबी है, अगर ये जो दोष हो इसका पता अगर हमें भ्रूणी अवस्था में पता चले तो हम इसका परमानेंट इलाज भी कर सकते हैं। किसके द्वारा, जैव प्रौद्योगिकी के द्वारा, ठीक है। लेकिन अगर जन्म हो गया तो फिर इसका ये जो क्रिया होती है एडीए जीन या जीन चिकित्सा की, ये बार बार दोहरानी पड़ती है, ठीक है। ये बात आपने ध्यान रखनी है। चलो अब आ जाते हैं अगला, अगला आ जाता है आणविक निदान में। आणविक निदान का मतलब होता है कि हम यहाँ पर रोगों की जांच करने के लिए, रोगों का पता लगाने के लिए भी हम किसका उपयोग करते हैं, अपने जैव प्रौद्योगिकी का उपयोग करते हैं, ठीक है। तो क्या क्या होता है देखो, आणविक निदान में यानी कि उपचार की परंपरा विधियां, सीरम या मूत्र विश्लेषण आदि का प्रयोग करते हुए रोग का प्रारंभ में पता लगाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपकी कौन कौन सी विधि होती है, एक होती है आपकी पीसीआर, पॉलीमर चेन रिएक्शन, दूसरी होती है आपकी एलाइजा, जिसको हम एंटीजन एंटीबॉडी, यहाँ पर क्या कहेंगे, एंटीजन एंटीबॉडी टेस्ट कहते हैं, और तीसरा होता है आपका ऑटो रेडियोग्राफी, ऑटो रेडियोग्राफी, ठीक है। और ये तीनों के तीनों किसमें किए जा रहे हैं, यहाँ पर आपके जीन के उसमें जैव प्रौद्योगिकी के अंतर्गत ही कराया जाता है, ठीक है। जैसे पीसीआर के द्वारा आप क्या कर सकते हो, किसी रोग की जांच कैसे करोगे, कोई व्यक्ति क्या है यहाँ पर, कोई भी व्यक्ति क्या है, जैसे कि आ, एक बच्चा कह रहा है बा, बाबुल रघुवंशी, बिहार बोर्ड का मैंने पेपर देखा है, जो साल भर आपने पढ़ा है वो बिल्कुल आया ही आया है, समझ गए। तो ये ना बोलिए कि कुछ नहीं आया है। अभी अगर मैं पेपर उठा के रख दूं तो आपके जितने भी क्वेश्चन सत्तर में से मैं ये कहूंगी कि एमसीक्यू में जो भी क्वेश्चन थे वो आपने पढ़े ही पढ़े थे चैप्टर के अंदर। कुछ क्वेश्चन हम बोल सकते हैं कि वो आपके पास थोड़े से एक्स्ट्रा दे रखे थे, है ना, लेकिन आपका पेपर जो आया था वो बहुत अच्छा आया था। आपके जो लघु उत्तरीय थे वो भी मैंने देखे थे, वो भी बड़े अच्छे थे, ठीक है। जो साल भर आपने पढ़ा है, वन शॉट में आपने पढ़ा है, वो सब आ रखा था। तो ये ना कहो कि अगर कुछ भी नहीं आ रखा है तो ये सवाल नहीं होता है, ठीक है। आपको खुद की भी मेहनत करनी होगी, ठीक, समझ गए। ऐसे थोड़ी भी कि मैंने एक दिन पहले जो क्लास ली होगी उससे भी काफी क्वेश्चन आ रहे थे, लेकिन एग्जैक्ट पेपर तो ऐसा नहीं आया होगा ना। मैंने आपको बोला था कि आप क्या करोगे, इससे रिलेटेड सारे सब्जेक्ट को, इससे रिलेटेड जो भी टॉपिक होंगे उससे क्या करोगे, तैयार करोगे, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है आपने। चलो आ जाओ, इतनी बात क्लियर हुई। तो पीसीआर की बात करी हमने, एलाइजा की बात करी हमने, और क्या करा हमने, auto bio sorry auto radiography की हमने बात करी, ठीक है। हाँ ठीक, समझ गए, क्लियर हो गया, ठीक है। हम्म हाँ देखिए और बच्चे भी बोल रहे हैं, ठीक है ना, ठीक है, चलो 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 आ जाओ। हाँ ठीक है, अब हम बात करते हैं कैसे पीसीआर के द्वारा हम क्या करते हैं, हम किसी भी सूक्ष्म जीव की बहुत सारी कॉपीज बना सकते हैं। सोचो अगर आपकी बॉडी में कोई जीव, ठीक है, माना बात आपकी बॉडी में क्या हुआ, कोई भी जीवाणु प्रवेश कर रहा है, ठीक है, आपके हमने कहा ना हम क्या करेंगे, हम रक्त सीरम का प्रयोग करते हैं। तो माना बात हम, हमने कहा कोई रोगी है, ठीक है, हमने उसका रक्त लिया, रक्त लिया और यहाँ पर माना बात उसका कोई जीवाणु उपस्थित है, उसे किसी प्रकार का रोग है तो उसके रक्त में डेफिनेटली जीवाणु प्रेजेंट होगा ही होगा, क्लियर। तो अब पीसीआर के द्वारा, पीसीआर क्या होती है, पॉलीमर चेन रिएक्शन, इसके द्वारा हम यहाँ पर पीसीआर का प्रयोग करेंगे। पीसीआर की क्रिया करके आपको पता है कि पीसीआर में क्या होता है, किसी भी जीव की बहुत सारी कॉपीज बनती है, है ना। तो ठीक उसी तरीके से यहाँ पर जब हम इसके ब्लड को पीसीआर में डालेंगे तो यहाँ पर ये क्या होगा, उस पोषण माध्यम में फटाफट से ग्रो होगा और ये अपनी संख्याओं को बढ़ाएगा। अब हम यहाँ पर आसानी से क्या कर सकते, जब देखो जब ये एक उपस्थित था तब हम इसको नहीं जांच कर पा सकते थे, लेकिन अब इसकी संख्या ज्यादा हो गई पीसीआर के पश्चात, हम आसानी से इसको क्या कर सकते, डिटेक्ट कर सकते और व्यक्ति को बता सकते कि हाँ इसकी बॉडी में ये जो जीव, जीवाणु है ये प्रवेश करा है और इसका मतलब क्या हो गया, इसको ये रोग हो गया। उसी तरीके से एलाइजा में क्या होता है, एंटीजन एंटीबॉडी टेस्ट होता है। इसमें आप क्या करोगे, यहाँ पर आपके पास क्या होती है, आपके पास एंटीबॉडीज होती है, ठीक है, विभिन्न प्रकार के जो जीव सेल होती है उनके लिए विभिन्न प्रकार की एंटीबॉडीज होती है, ठीक है। तो आप क्या करोगे, इसमें कोई भी रक्त सीरम को डालोगे, जिस भी एंटीबॉडीज, अलग-अलग प्रकार की एंटीबॉडीज, अगर उस रक्त सीरम से वो जो एंटीजन जुड़ जाएगा तो इसका मतलब यहाँ पर क्या होगा, उसी प्रकार का जीवाणु आपकी बॉडी में उपस्थित है। तो एलाइजा परीक्षण के द्वारा भी आप क्या कर सकते हो, एंटीबॉडी एंटीजन टेस्ट कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद ऑटो रेडियोग्राफी में आप क्या करते हो, यहाँ पर डीएनए के प्रोब्स तैयार करते हो, डीएनए के प्रोब्स तैयार करोगे और फिर क्या करोगे, उस जो व्यक्ति है उसके डीएनए को इसके साथ मैच करके अगर वो क्या करेगा, माना बात हमने कहा कि हमारा जो आपके पास आपने जो डीएनए लिया किसी का, उसके डीएनए में क्या है? एडिनिन है, ग्वानिन है, साइटोसिन है, एडिनिन है, ठीक है। आपने जो प्रोब्स तैयार करा उसमें आपको क्या है, यहाँ पर आपके विभिन्न प्रकार के, यहाँ पर भी ये क्या होते हैं, डीएनए के ही होते हैं। इसमें adenine, guanine, cytosine, adenine, guanine, ये सारी संरचना है। तो जब ये एक दूसरे के समान आ जाएँगी, ठीक है, तो आप क्या देखोगे यहाँ पर एडिनिन, ग्वानिन, ठीक है, साइटोसिन, साइटोसिन, एडिनिन है। लेकिन आप क्या देखते हो, इस प्रोब्स में वो संरचना नहीं आएगी, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं इसके पास क्या होगी, जो साइटोसिन होगी उसकी कमी हो जाएगी। तो इसको हम कहते हैं ऑटो रेडियोग्राफी। तो ये भी किसमें हो जाएगा आपके, ये भी आ जाता है आपके आणविक निदान में। तो देखिए क्या क्या बातें की है, ज्यादा मुश्किल है नहीं, ठीक है। देखो पुनर्योगज डीएनए प्रौद्योगिकी, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन अभिक्रिया, एंजाइम्स, एलाइजा का जो आपके पास आ, वो दिया गया है, एलाइजा सहलग्न प्रतिरक्षा शोषक अपामन, एलाइजा कुछ ऐसी तकनीकी है जिसके द्वारा रोग की प्रारंभिक पहचान की जा सकती है। रोगजनक जो भी जीवाणु विषाणु होंगे उनकी उपस्थिति का सामान्यतः तब पता चलता है जब उसके द्वारा उत्पन्न रोग के लक्षण भी दिखाई देते हैं। लेकिन अगर लक्षण से पहले हमें पता करना है तो हम क्या करेंगे, जीन चिकित्सा का उपयोग करते हैं। क्लियर बात है, समझ गए, समझ गए ना। तो यहाँ पर क्या है, उस समय तक रोगजनक की संख्या शरीर में पहले से काफी अधिक हो चुकी होती है। तो बहुत बहुत जब बहुत कम संख्या में जीवाणु होंगे या विषाणु होंगे तो उस समय लक्षण भी नहीं दिखाई देंगे। तब हम क्या करेंगे, पीसीआर के द्वारा उनके न्यूक्लिक अम्ल के प्रवर्धन द्वारा हम क्या करेंगे, उनकी संख्या को देखेंगे, तब जाकर के पता चलेगा कि हमें ये फलाना जीव आपके शरीर में उपस्थित है। क्लियर। उसके अलावा हम क्या देखते हैं, उसके अलावा हम यहाँ पर बात करते हैं किसकी, आगे देखते हैं ना, ये मैंने आपको समझा दिया। उसके अलावा ऑटो रेडियोग्राफी की, तो देखिए डीएनए आरएनए की एकल श्रृंखला से एक विकिरण सक्रिय जुड़ करके कोशिकाओं के क्लोन में पूरक डीएनए से संकरित होती है, जिसके बाद स्वविकिरण चित्रण ऑटो रेडियोग्राफी द्वारा हम उसे पहचानते हैं। तो ऑटो रेडियोग्राफी भी मैंने आपको बता दी है। क्लियर? हाँ, हम्म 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 देव ठाकुर अलग बच्चा क्या बोल रहा है ये? हाँ ठीक है, ठीक है, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि अगर एक दिन आपको पता है कि पेपर मैंने खुद देखा है तो मेरे को तो जितना लगा कि अच्छा था, ठीक है, एक दो क्वेश्चन के लिए हम बोल सकते हैं कि वो आ जाता है और वो आता भी है, इसके लिए आपको तैयार रहना ही पड़ता है। लेकिन सत्तर में से पैंतीस क्वेश्चन बिहार बोर्ड के लिए एक एडवांटेज रहता है यही कि उनके पास ऑप्शंस बहुत ज्यादा रहते हैं। बेनिफिट ये होता है कि ऑप्शंस बहुत ज्यादा होते हैं। वहीं अगर आप यूपी बोर्ड में देखोगे तो चार एमसीक्यू होंगे और चार ही करने पड़ते हैं उन बेचारों को, ठीक है। वहीं उनके लघु उत्तरी की कुछ सीमा होती है, लेकिन आपके पास ऑप्शन होते हैं सत्तर एमसीक्यू में से पैंतीस एमसीक्यू करने हैं। तो क्या पैंतीस एमसीक्यू आपने ना पढ़े होंगे? ऐसा तो था ही नहीं उसमें।
उसमें क्वेश्चन में थोड़ा सा घुमा करके इस बार ये दे रखा था कि इनमें से निम्नलिखित में से कौन नहीं है। तो जिस बच्चे ने नहीं है, मैंने आपको बोला था कि क्वेश्चन में ज़रूर ध्यान देना, तो नहीं है नहीं वाले क्वेश्चन आपसे ज़्यादा पूछे गए और आधे बच्चे के यहीं पर वो थोड़ा सा गलती कर गए कि क्वेश्चन नहीं पढ़ा होगा तो वहाँ पर ज़रूर गलती करी होगी उन्होंने, ठीक है। उसके अलावा लघु उत्तरीय में आपके पास 20 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 10 आपको आंसर देने पड़ते हैं। इससे अच्छा क्या हो सकता है हमारे लिए, बहुत अच्छा होता है बिहार बोर्ड का पेपर, ठीक है। चलो आ जाओ, आओ सॉल्व मैं करा देती, लेकिन आपके पास क्या है ना, बैक टू बैक पेपर है, तो आप अपना टाइम वेस्ट करोगे उस चीज में, करोगे नहीं करोगे? आपको आगे भी तो तैयारी करनी, एक चीज जो हो गई हो गई, ठीक है। आपका बैक टू बैक पेपर था तो इस वजह से फिर मैंने कहा ये बच्चे पढ़ेंगे ही नहीं, ये यहीं लग जाएँगे, हाय राम हाय दैया, ये हो गया वो हो गया, तो इतना प्रेशर नहीं लेना है। आपने करा अपना हंड्रेड परसेंट दिया तो अच्छा ही रिजल्ट होगा, ठीक। उसके अलावा अभी आगे की तैयारी करो एग्जाम की, ठीक है। आ जाओ, अब आ जाते हैं पारजीवी जंतु में। तो पारजीवी जंतुओं की हम क्या बात करते हैं, पारजीवी जंतुओं को हम किस तरीके से जैव प्रौद्योगिकी में के द्वारा तैयार करते हैं, ठीक है। पारजीवी जंतु यानी कि हम यहाँ पर जीवों के जीवों में कुछ अच्छे वांछित जीन को प्रवेश कराएँगे और फिर क्या करेंगे, यहाँ पर अपने कल्याण के लिए यूज करेंगे, ठीक है। तो देखिए पारजीवी जंतु में ऐसे जंतु जिनके डीएनए में परिचालक द्वारा एक अतिरिक्त जीन व्यवस्थित होता है, तो जो अपना लक्षण व्यक्त करता है उसी को हम पारजीवी जंतु कहते हैं। डेफिनेशन भी आ सकती है तो पारजीवी जंतु की याद करना। इसके एग्जाम्पल में पारजीवी चूहे, खरगोश, सुअर, भेड़, गाय, मछली आदि पैदा हो चुके हैं और उसके उपयोग, उसके क्या है, उसके बावजूद उपस्थित पारजीवी जंतु में 95% आपके कौन होंगे, चूहे होंगे। चूहों का उपयोग बहुत ज्यादा किया जाता है। क्लियर। अब इसमें देखो होता क्या है, ठीक है, हम इसका प्रयोग अलग-अलग क्षेत्रों में करते हैं। पारजीवी जंतुओं का उपयोग हम मोस्टली यहाँ पर टेस्टिंग के लिए करते हैं, ठीक है। टेस्टिंग किसकी, औषधियों की टेस्टिंग, आपके जो मेकअप प्रोडक्ट होते हैं उनकी टेस्टिंग, ठीक। तो कैसे करते हैं, जैसे कि हमने क्या करा, हमें पता है कि हमारे मनुष्य के शरीर में भी जो जीन है इंसुलिन का, वो इंसुलिन प्रोड्यूस करता है। चूहे के शरीर में भी इंसुलिन का जीन इंसुलिन ही प्रोड्यूस करता है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, जैसे हमने जैव प्रौद्योगिकी के द्वारा क्या करा, हमने यहाँ पर जैव प्रौद्योगिकी के द्वारा हम कैसे देखो जीवों को बनाते हैं, हमने जैव प्रौद्योगिकी के द्वारा क्या किया, हमने यहाँ पर क्या किया, इंसुलिन का निर्माण करा, ठीक है। हमने कौन से इंसुलिन का निर्माण करा, मानव इंसुलिन का निर्माण करा। इतनी बात क्लियर है। अब ये मानव इंसुलिन को क्या पता यहाँ पर जो आपके पास पेप्टाइड चेन थी ए और सी जुड़ गई होगी, या ए और बी इंसुलिन प्रोड्यूस ही नहीं कर रहा होगा, इसका कैसे हमें पता चलेगा। पहले तो इन सब के लिए हमें टेस्टिंग की आवश्यकता होगी ना, और टेस्टिंग हम किसी मनुष्य के शरीर पर तो सीधा नहीं करते, हमें किसी जीव की जरूरत पड़ती है। तो यहाँ पर क्या किया जाता है, एक जीव को लिया जाता है इसकी टेस्टिंग के लिए, और वो जीव जैसे कि आपने ले लिया माना बात चूहा, तो चूहा रहता है, चूहे के शरीर में आप सभी को पता होगा इसके पास ऑलरेडी इंसुलिन का जीन होता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या किया जाएगा, पहले इसके जीन को, इस इंसुलिन के जीन को हटा दिया जाएगा। जो इसके शरीर में, जो इसका खुद का जीन है, उस जीन को हटा दिया जाता है। किसके द्वारा? जैव प्रौद्योगिकी के द्वारा। आ गया। तो अब ये जो चूहा आपका बना है ना, ये आपका जो चूहा बना है, क्योंकि आपने इसके क्या कर दिया, इसके खुद के इंसुलिन के जीन को आपने हटा दिया, ठीक है, हटा दिया जैव प्रौद्योगिकी के द्वारा। तो ये जो अब चूहा बना है, इसी को हम क्या कहेंगे, पारजीवी चूहा कहेंगे। अब आपके पास ऐसा चूहा मिल गया आपको जिसके पास इंसुलिन का जीन नहीं है। अब आपने जो इंसुलिन बनाया है, मनुष्य का इंसुलिन, आप क्या करोगे, इस इंसुलिन को, इस इंसुलिन को जैव प्रौद्योगिकी के द्वारा इस चूहे के डीएनए से जोड़ दोगे, इसके डीएनए के जीन के साथ, जीन के साथ जोड़ दोगे, है ना। तो अब क्या होगा, अगर आपके पास सही औषधि बनी होगी, सही इंसुलिन बना होगा, तो इस पारजीवी जंतुओं के अंदर क्या होगा, इंसुलिन का सिक्रिएशन होगा। समझ में आ गया? तो फिर आपको पता चल जाएगा कि जो मेरी औषधि बनी है वो कैसी बनी है, अच्छी बनी है, सही बनी है। समझ में आ गया? क्लियर हुई ये बात? तो इस तरीके से हम जैव प्रौद्योगिकी के द्वारा पारजीवी जंतुओं का उपयोग करते हैं। क्लियर बात है? ठीक है। अब देखो किस किस क्षेत्र में हम करेंगे, इसके बारे में बात करते हैं। ठीक, ये तो पूरा थ्योरी वाला है, तो इसमें कुछ नहीं, ज्यादा कुछ नहीं है। देखो क्या, देखो पारजीवी जंतुओं का निर्माण विशेष रूप से इस प्रकार किया जाता है कि जिसमें जीनों के नियंत्रण और इनके शरीर के विकास और सामान्य कार्यों पर पड़ने वाले प्रभाव का अध्ययन किया जा सके। हम क्या कर रहे हैं, वो जो पारजीवी जंतु है हम उसमें प्रयोग करके देख रहे हैं कि क्या क्या इस पे प्रभाव पड़ रहा है। हमने कोई मेकअप प्रोडक्ट बनाया, उसको हमने पहले चूहे या किसी जीव पर प्रयोग करा, अगर उस पर कोई एलर्जिक रिएक्शन होगी तो हम उस प्रोडक्ट को मार्केट में थोड़ी भी बेचेंगे, है ना, उसमें सुधार करेंगे। क्लियर? तो ये सारे प्रयोग इन पारजीवी जंतुओं में ही किए जाते हैं। विकास में भागीदार जटिल कारक जैसे इंसुलिन की तरह ही विकास कारक का अध्ययन किया। दूसरी जाति के जीन्स को प्रवेश कराने के उपरांत उपरोक्त कारकों के निर्माण में होने वाले परिवर्तन से होने वाले जैविक प्रभाव का अध्ययन एवं कारकों को शरीर में जैविक भूमिका के बारे में सूचना मिली है। अब देखो सबसे पहले आ गया आपके यही, क्या आ गया, पहला आपके पास आ गया है ये क्या, हमने जो पारजीवी जंतु का उपयोग करा है वो किस लिए करा है, ये आ जाता है आपके रोगों के अध्ययन के लिए। तो रोगों का अध्ययन कैसे करेंगे, देखो यह विशेष रूप से निर्मित है जो मानव रोगों के नमूनों के रूप में प्रयोग किए जाएंगे ताकि रोगों के नए उपचार का अध्ययन हो सके। ठीक है, वर्तमान समय में मानव रोग जैसे कि कैंसर, पूटिक या रेशमकाय यानी कि सिट्रिक फाइब्रोसिस, रूमेटॉइड संधिरोध व अल्जाइमर हेतु परजीवी नमूने उपलब्ध होते हैं। तो हम क्या करेंगे, इन रोगों के अध्ययन हेतु भी क्या कर रहे हैं, जो भी हम कोई भी वैक्सीन तैयार कर रहे हैं, कोई भी हम कुछ भी तैयार करेंगे, ठीक है, जो भी इन रोगों का पता लगाने के लिए, जैसे हम देखेंगे कि कैंसर कोशिका है तो हम देखेंगे कि आखिर इसका प्रभाव कैसे पड़ेगा व्यक्ति के शरीर में, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर इन परजीवी जंतुओं के शरीर में कैंसर कोशिकाओं को बढ़ावा देंगे, कैंसर कोशिकाओं को बनाएँगे ताकि क्या हो सके, पता चल सके कि कैंसर कोशिका किस तरीके से खतरनाक होती है। तो ये आपका क्या हो जाएगा, रोगों के अध्ययन के लिए हमने परजीवी जंतुओं का उपयोग करा, ठीक है। उसके बाद आ जाओ, उसके बाद जैविक उत्पाद में कैसे हम उपयोग करते हैं ना, जैविक उत्पाद की जब हम बात करेंगे तो इसके लिए हम देखते हैं यहाँ पर क्या, देखो इसके लिए देखो परजीवी जंतु जो उपयोगी जैविक उत्पाद का निर्माण करते हैं उनमें डीएनए के भाग को हमने प्रवेश कराया जो विशेष उत्पाद से निर्मित होते हैं। इसके एग्जाम्पल में एक एमसीक्यू में बन सकते हैं, ध्यान रखो। मानव प्रोटीन अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन का उपयोग इंफासीमा के निदान में किया जाता है और उसी प्रकार जो फिनाइल कीटोनूरिया और पुटिके रेशम काय का निदान हेतु किया जाता है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन होता है इस प्रोटीन को पहले हम किसी परजीवी जंतु में प्रवेश कराएँगे और फिर देखेंगे कि क्या ये इंफासीमा का, इंफासीमा रोग पहले उत्पन्न करेंगे उस व्यक्ति, उस चूहे के ऊपर या किसी जीव के ऊपर, और फिर हम इस एंटीट्रिप्सिन का यूज करेंगे। अगर यहाँ पर उस जो भी आपने औषधि बनाई होगी, जो भी जैविक उत्पाद बनाया होगा, उससे अगर ये रोग ठीक हो जाता है तो इसका मतलब क्या होगा, आपकी जो वो औषधि थी वो जैविक उत्पाद था वो बिल्कुल कामगर साबित हो गया, ठीक। चलो उसके बाद आगे की बात करें, ठीक है, तो सर्वप्रथम देखो यहाँ पर एक और जैविक उत्पाद की बात करें तो वर्ष 1977 में सर्वप्रथम परजीवी गाय रोजी मानव प्रोटीन संबंध यानी कि जो संपन्न दुग्ध कितना उत्पादन करती है, 2.4 ग्राम प्रति लीटर करती है। इस दूध में मानव अल्फा लैक्टा एल्ब्यूमिन मिलता है, ठीक है, जो कि मानव शिशु हेतु अत्यधिक संतुलित पोषक है, जो कि साधारण गाय के दूध में नहीं मिलता है। तो आपने जैविक उत्पाद यानी कि आपने कुछ प्रोटीन्स का निर्माण भी करा है, तो आपने पारजीनी ऐसी गाय का निर्माण कर दिया जिसमें मनुष्य के समान, मनुष्य के दुग्ध के समान रोग प्रतिरोधक क्षमता अत्यधिक पाई जाती है। क्लियर? तो वो जो गाय थी, वो जो रोजी गाय थी, उसमें क्या किया, ये जो आपका मानव अल्फा एक्टा एल्ब्यूमिन था उसके जीन को स्थानांतरित कर दिया, आपने क्या करा, एक पारजीनी गाय का निर्माण कर दिया। क्लियर बात है? तो ये क्या होते हैं आपके, इस तरीके से जैविक उत्पाद में आप जैव प्रौद्योगिकी का उपयोग कर रहे हैं। उसके बाद टीका सुरक्षा में, तो टीका में तो आपको पता है कि जितनी भी आपकी वैक्सीन्स वगैरह बनती है इन सब का सबसे पहले परीक्षण किया जाता है आपके जीव जंतुओं के ऊपर। तो वही है, टीकों का मानव पर प्रयोग करने से पहले टीके की सुरक्षा जांच में परजीवी चूहों को विकसित किया जाता है। जैसे पोलियो टीका की सुरक्षा जांच के लिए परजीवी चूहों का उपयोग किया जा चुका है पहले, ठीक है। यदि उपयुक्त प्रयोग सफल और विश्वसनीय पाए गए, विश्वसनीय पाए जाते हैं तो टीका क्या है, सुरक्षा जांच के लिए बंदर स्थान पर परजीवी चूहों का प्रयोग किया जाएगा। यानी कि टोटल मिलाकर के जो भी टीके बनेंगे आप लोगों के लिए उनका प्रयोग पहले जीवों में ही होगा और वो जीव कैसे होंगे? पारजीवी जंतु होंगे। समझ गए? तो ये किया जाता है। उसके बाद रासायनिक सुरक्षा परीक्षण, जो कि मैंने अभी बताया ना आपको, मेकअप की बात करी तो ये क्या है? अविषालुता सुरक्षा परीक्षण, यानी कि कुछ मेकअप प्रोडक्ट से कोई एलर्जी तो ना हो तो इसके लिए भी क्या पारजीवी जंतु का उपयोग किया। तो यह वही विधि है जो औषधीय अविषालुता परीक्षण हेतु में लाई जाती है, यानी कि पारजीवी जंतुओं में मिलने वाले कुछ जीन इसे अविषालुता पदार्थ के प्रति अति संवेदनशील बनाएँगे, जबकि अपारजीवी जंतुओं में ऐसा नहीं होता है। ठीक है तो एलर्जी अगर उत्पन्न हुई तो आपने क्या करा यहाँ पर, वो जो प्रोडक्ट बनाया उसमें सुधार करना पड़ेगा, ये मनुष्य के लिए प्रयोग नहीं होंगे तो इस तरीके से। ठीक है, तो पार जंतु के अविषालु पदार्थों के संपर्क लाने के बाद पकड़े जाने वाले जो भी प्रभाव होंगे उनका अध्ययन किया जाएगा और उपयुक्त जंतुओं में अविषालुता परीक्षण करने से कम समय ही प्रमाण प्राप्त हो जाते हैं। ठीक है, तो जैसे आपका काजल है ना, काजल, एक बच्ची का नाम देख के याद आ गया, तो काजल का निर्माण कर रहे होंगे तो पहले उस काजल का परीक्षण किया गया होगा किसी पारजीवी जंतुओं के शरीर पर, आँखों पे। अगर उसकी आँखों में कोई भी एलर्जिक रिएक्शन दिखाई देगी तो फिर पता करेंगे कि हमारे काजल में कोई ना कोई कमी रह गई है जो क्या कर रहा है, उस बंदर को नुकसान पहुँचा रहा है। तो हम क्या करेंगे, ये हमें अध्ययन पता चल गया तो उस काजल की कुछ उसमें सुधार करेंगे, समझ गए। तो इस तरीके से हमने जीवों का उपयोग किया है, क्लियर, ये ध्यान रखना है। चलो इसके बाद आगे अब आ जाता है एक लास्ट टॉपिक जिसे हम कहते हैं बायोपायरेसिस। ठीक है, बायोपायरेसिस से पहले एक टॉपिक पढ़ो जैव पेटेंट के बारे में। देखो जैव पेटेंट क्या होता है, ये एक तरीके का सुरक्षा कानून होता है, ठीक है, या हम कह सकते हैं सुरक्षा अधिकार होता है। कोई भी वस्तु जिसका निर्माण मैंने किया है, ठीक है, या हम जैसे हम देश के ले लेते हैं, हमने कहा कि क्या कहते हैं, हमने कोई ऐसा कोई जैसे भारत देश ने कोई खोज करी, हल्दी की खोज करी कि हल्दी क्या है कि जब क्या हो आ, हम क्या कह सकते हैं, इसको हम किस रूप में भी यूज कर सकते हैं, रोग प्रतिरोधक के रूप में भी यूज कर सकते हैं, है ना, करते, ठीक है, ये हमारे शरीर के लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, बहुत ज्यादा बेनिफिट होती है। तो अगर ये खोज हमने बताई, हमें पता है इसके बारे में, तो हम क्या करेंगे, सरकार के द्वारा इस पर जैव पेटेंट ले लेंगे। यानी कि यहाँ पर हम क्या करेंगे, इस पे एक सुरक्षा प्राप्त करेंगे कि ताकि कोई अन्य देश या कोई अन्य कंपनी ऐसे ना करे कि हमारे प्रोडक्ट हल्दी को बेच रही है, क्लियर, और क्या कर रही है उसके बदले का जो भी वो कमा रही है उसको हमको ना दे, ठीक है। एक तरीके से अगर वो बिना बताए हमारे उस प्रोडक्ट का यूज कर रही है तो वो क्या कहलाती है, चोरी कहलाती है, जिसे हम बायोपायरेसिस कहते हैं। तो बस यही आपने ध्यान रखना है, ठीक है। चलो आ जाओ। तो देखो बायोपायरेसिस क्या है, जैव पदार्थ को बनाने वाले या उसकी खोज करने वाला सरकार से सुरक्षा प्राप्त करने के लिए एक क्या करेगा, विशेष अधिकार प्राप्त करता है, जिसे हमने जैव पेटेंट कहा। वो जो अधिकार है वो तो जैव पेटेंट कहलाएगा, ठीक है। जिससे क्या, अब जिससे कोई भी क्या होगा, ये जैव पेटेंट लेने के बाद वो कोई भी व्यक्ति हो या संस्था हो, वो बिना उसकी अनुमति के उस उत्पाद को उपयोग नहीं कर सकती है, ना ही उसको बना सकती है। अगर वो ऐसा करती है और उसे आर्थिक दंड के रूप में क्या होगा, उत्पाद की कीमत देनी पड़ेगी, ठीक है। और अगर वो ऐसा करेगी और नहीं पता होगा उस संस्था को, तो इसका मतलब क्या कहलाएगा, वो कहलाता है आपका क्या, बायोपायरेसिस, यानी कि जैविक चोरी कहलाएगा। तो जैविक चोरी क्या हो जाएगी, तो यहाँ पर ध्यान रखना है, कोई भी राष्ट्रीय संपत्ति जैविक उत्पाद को बना, उसके बनाने वाली संस्था या व्यक्ति की अनुमति के उत्पाद करना, ठीक है, अनु, उसकी बिना अनुमति के उत्पाद करना या प्रयोग करना जैविक चोरी या फिर बायोपायरेसी कहलाता है। जैसे कि करेला जामुन को मधुमेह नियंत्रण के लिए उपयोग किया जाता है। तो देखो, भारत ने ये खोज करी थी कि जो मधुमेह के रोगी होंगे, अगर वो करेला खाते हैं तो करेला क्या होगा, उनके कहीं ना कहीं मधुमेह को क्या कर सकता है, उसके लिए उपयोग किया जाता है एक औषधि के रूप में। तो ये खोज तो किसकी थी, भारत की थी। करेले के बारे में भारत ने खोजा, लेकिन उस समय जैव पेटेंट नहीं होता था। भारत ने उसके लिए अपने जैव पेटेंट यानी कि एक अधिकार नहीं लिया था, जिसके कारण जो बाहर की जो कंपनियां आई थी उन्होंने क्या कर दिया, इसको अपनी खोज बता दिया और अब उस पर उन्होंने जैव पेटेंट ले दिया। तो यानी कि उन्होंने क्या कर दिया, चोरी तो नहीं करी, लेकिन उन्होंने जैव पेटेंट कर दिया। अब उसके अलावा अगर हम वापस उसका यूज करेंगे उनको बिना बताए तो वो हम चोरी कहलाएगी, ठीक है। तो जिसका पता भारतीयों को सदियों से पता था, उस समय ज्ञात पदार्थों के लिए जैव पेटेंट नहीं मिलता था, इसलिए उस समय कई विदेशी बहुराष्ट्रीय कंपनी ने कुछ वर्षों पूर्व इन पर ही जैव पेटेंट प्राप्त कर दिया और अपनी खोज बता दी, ठीक है। तो ये देख रहे हो ना, ये क्या था, ये बेचारा तो क्या था, इसने इसकी खोज करी, लेकिन जो बाहर की कंपनी आई उन्होंने क्या कर दिया, इसको अपनी खोज बता दिया। तो ये क्या कहलाया आपका, बायोपायरेसिस कहलाता है। क्लियर बात हुई। और इसी के साथ आपका ये जो चैप्टर होता है ये हो जाता है खत्म। तो क्या आपको पूरा चैप्टर समझ में आ गया? वन शॉट में आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है, ठीक है। इसमें क्वेश्चन ध्यान रखो क्या क्या होंगे। एक मानव इंसुलिन आपको पढ़ना है, है ना, जीन चिकित्सा, आणविक निदान में परजीवी जंतु, साथ ही साथ कृषि क्षेत्र में आपके कीट प्रतिरोधी, पीड़क प्रतिरोधी पादप, ये सारे टॉपिक थे जो कि आपको अच्छे तरीके से याद है, है ना, याद है, बस एक रिवाइज करोगे तो क्लियर हो जाएगा। वैसे अब मैं आपको बता दूं कि आज रात आप सभी के लिए फिजिक्स की क्लास आ रही है, जिसमें लगभग आपके 50 से ज्यादा, कितने, लगभग 100 से डेढ़ सौ सॉरी डेढ़ सौ भाई, डेढ़ सौ से ज़्यादा एमसीक्यू क्वेश्चन आ रहे हैं फिजिक्स की क्लास में। तो रात आठ बजे आप सभी के सभी फिजिक्स की क्लास में ज़रूर जुड़ जाइए, ठीक है? अपना आकलन कीजिए कि आपको इतने में से फिजिक्स में, है ना, कोई बड़ा टफ सब्जेक्ट है 150 से ज़्यादा जो एमसीक्यू है उसमें से कितने क्वेश्चन आ रहे हैं तो अपना टेस्ट भी लो साथ ही साथ। तो इसलिए आठ बजे की क्लास में आप सभी ने पराक्रम 2.0 के अंदर अपनी इस फिजिक्स क्लास में जुड़ जाना है, जो कि सभी Board Exam के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और अभी जैसे कि बिहार बोर्ड तो पास ही है, तो फिर आप लोगों तो जुड़ना ही जुड़ना है। समझ में आ गया? ये बात ध्यान रखनी है। अभय यादव बायोरिएक्टर के लिए आपको पीछे जाना पड़ेगा, मैं पढ़ा चुकी हूँ उसे भी, ठीक? क्लियर बात है? चलो फिर आ जाओ, अगला देख लेते हैं क्या। जितने बच्चे हमारी क्लास में जुड़े हुए हैं, सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब करोगे ताकि आपके जो भी कमेंट हो वो मुझ तक पहुँच सके। इसके बाद दूसरी बात है कि आपको टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करना है। टेलीग्राम ग्रुप का नाम है Science Deewane Vidyakul. तो Science Deewane Vidyakul को आप सर्च करो टेलीग्राम में और ज्वाइन हो जाओ हमारे साथ। वहाँ पर आपको क्लास के सारे नोटिफिकेशन आ जाएँगे, ठीक है? मुझे फिजिक्स सरल लगती है तो फिर क्वेश्चन लगाना जरा आज, तब देखती हूँ मैं कितनी सरल है, ठीक है? अगला चैप्टर भी जल्दी आ जाएगा प्रदीप, ठीक है? वन शॉट में खत्म करेंगे, हमने पूरा सिलेबस कंप्लीट करा है जैसा, तो पूरी कोशिश होगी कि वन शॉट में और भी चैप्टर कंप्लीट हो, है ना? मेहनत करने में पीछे नहीं हटते हम। <laughs> चलो आओ, ठीक है? अगर आपको टेलीग्राम ग्रुप नहीं मिल रहा है तो आपको क्या करना है, हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करना है। तो घंटी बजाओगे, फोन उठेगा और आपको क्या करना है, अपनी समस्या को बता देना है। समझ में आ गया? क्लियर बात हो गई है? बताओ। हाँ हाँ हो जाएगा, ठीक है। देव ठाकुर कहाँ चला गया? देव ठाकुर को फिर से बहुत बहुत शुक्रिया, ठीक है? वो बेचारा भाग गया। चलो आ जाओ। तो और सारे बच्चे जितने भी जुड़े हैं सभी को बोल दूं कि आप लोग तैयारी में लग जाइए अपनी, ठीक है? कुछ समय है, प्लेलिस्ट में जाकर के सारे चैप्टर की वन शॉट वीडियो देख लो, ठीक है? चलो फिर आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक।